नमस्कार मित्रों, आप सभी का Om digital study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। आज के इस सेशन में हम राजस्थान में प्रमुख पदाधिकारियों के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी कि राजस्थान में जितने भी जो आयोग हैं, चाहे संवैधानिक आयोग हो या सांविधिक आयोग हो, उन आयोगों के वर्तमान में चेयरपर्सन कौन है, उनके अध्यक्ष कौन है, राजस्थान विधानसभा में जो आपके केबिनेट हैं उन केबिनेट के मंत्री वर्तमान में कौन क्या है। इसके अलावा राजस्थान विधानसभा में जैसे स्पीकर हैं, प्रोटेम स्पीकर हैं, चीफ व्हिप हैं, विपक्ष के नेता है, इन महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ इन महत्वपूर्ण जो आयोग हैं, पदाधिकारी हैं, इनमें प्रथम अध्यक्ष कौन रहे, जैसे मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है, राजस्थान के पहले सीजे कौन, चीफ जस्टिस कौन रहे, तो इस प्रकार की चीज़ें, उनकी स्थापना की जो तिथियां हैं उन पर भी हम वो चर्चा करेंगे, ताकि आपकी आगामी परीक्षा में इस प्रकार से महत्वपूर्ण आयोगों से संबंधित जो सवाल पूछे जाते हैं वो काफ़ी हद तक आपके इसके माध्यम से भी कवर होंगे। और करंट अफेयर्स के प्रोस्पेक्टिव से जो चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, मेनली वर्तमान में कौन क्या है, वो चीज़ें भी आपकी बहुत अच्छी तरीके से कवर हो पाएगी। तो चलिए, आगामी जितने भी आपकी परीक्षाएं हैं, चाहे जूनियर अकाउंटेंट, संगणक, इसके अलावा जूनियर असिस्टेंट, pashu parichar, police constable, second grade, first grade, college lecturer, librarian, इन तमाम भर्ती परीक्षाओं के लिए यह सेशन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और वीडियो को अंत तक आप देखिए। अंत में हम कुछ प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे, उनका जवाब भी आप जरूर दीजिए। इन पर पढ़ने सीखने के बाद में आपको क्या चीज़ें याद रही। तो राजस्थान में अगर बात करें तो ये तीन महत्वपूर्ण पदाधिकारी आप देख रहे हैं। राजस्थान के माननीय मुख्यमंत्री जी भजनलाल जी शर्मा, माननीय राज्यपाल महोदय जी कलराज मिश्रा जी और राजस्थान के वर्तमान में न्यायमूर्ति मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति माननीय मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव। तो इन पर भी हम आगे एक एक करके है वो डिस्कस करेंगे। इसके अलावा भी और महत्वपूर्ण पदाधिकारी है उन पर भी चर्चा करेंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री जी की बात करें तो आप सभी भलीभांति परिचित हैं कि राजस्थान में माननीय श्री भजनलाल जी शर्मा वर्तमान में राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। और ये कितने नंबर के, के हैं ये तो आप सभी को पता है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री माननीय भजनलाल जी शर्मा है। कितने नंबर के हैं, क्रमांक आपसे पूछा जा सकता है। तो ये राजस्थान के व्यक्तिगत रूप से देखा जाए तो चौदहवें नंबर के राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं।
व्यक्तिगत रूप से चौदहवें हैं। और क्रमागत रूप से देखा जाए कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो राजस्थान में दो से अधिक बार भी मुख्यमंत्री के पद पर रहे हैं, जैसे मोहनलाल सुखाड़िया जी, जिनको आधुनिक राजस्थान का निर्माता कहा जाता है, वो चार बार राजस्थान के सीएम रहे हैं। अशोक गहलोत तीन बार रहे हैं, वसुंधरा राजे दो बार रही। इस प्रकार से कुछ व्यक्ति हैं वो दो से अधिक बार रहे हैं, इस वजह से व्यक्तिगत रूप से चौदहवें हैं। और क्रमागत रूप से देखा जाए तो कितने हैं, छब्बीसवें। अशोक गहलोत पच्चीसवें थे और ये छब्बीसवें हैं क्रमागत रूप से। दूसरी बात है कि राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री कौन थे, ठीक है, तो राजस्थान के प्रथम अगर सीएम की बात करें तो प्रथम सीएम आप सभी को पता है हीरालाल शास्त्री, ये राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री थे। और आपसे पूछ लिया जाए कि राजस्थान के प्रथम निर्वाचित निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे, ये तो मनोनीत थे, निर्वाचित थे टीकाराम पालीवाल, ठीक है, ये बात आप लोगों को ज़्यादातर पता ही होगी, ठीक है, तो ये भी आप प्रथम वाली चीज़ें ध्यान में रखेंगे। और टीकाराम पालीवाल राजस्थान के पहले उप मुख्यमंत्री भी थे, ठीक है, एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री जो मुख्यमंत्री बनने के बाद में उप मुख्यमंत्री बने, ठीक है, वो टीकाराम पालीवाल जी हैं। राजस्थान में वर्तमान की अगर बात करें तो राजस्थान में दो उप मुख्यमंत्री भी हैं। वैसे संविधान में उप मुख्यमंत्री के पद का, उप मुख्यमंत्री जैसे पद का कहीं कोई जिक्र नहीं है, लेकिन राजस्थान में वर्तमान में अगर बात करें तो अब तक पांच तो पहले उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, टीकाराम पालीवाल जी पहले थे और उसके बाद में सचिन पायलट, हरिशंकर भाभड़ा जी, कमला बेनीवाल इत्यादि चार पांच पहले और बने हैं। तो वर्तमान में अगर बात करें तो जो दिया कुमारी जी हैं ये आपकी विद्याधर नगर से विधायक हैं, ठीक है, और ये राजस्थान की छठे नंबर की क्या है, मुख्यमंत्री हैं, महिला सॉरी उप मुख्यमंत्री हैं और महिला के तौर पर ये राजस्थान की दूसरी उप मुख्यमंत्री हैं। कमला बेनीवाल राजस्थान की पहली महिला मंत्री और राजस्थान की पहली महिला उप मुख्यमंत्री रहने का जो आपका रिकॉर्ड है वो कमला बेनीवाल जी के पास में है, ठीक है। डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा जी की बात करें तो ये दूदू से विधायक हैं और राजस्थान के सातवें नंबर के हम इनको उप मुख्यमंत्री है वो कहेंगे, क्योंकि पहले शपथ जो दिया कुमारी जी ने ली और उनके बाद में इन्होंने ली, तो छठे नंबर के उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी जी, सातवें नंबर के उप मुख्यमंत्री आपके डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा, ठीक है। तो ये बातें कुछ बेसिक सी महत्वपूर्ण हैं, तो आप ध्यान में रखेंगे। और एक राजस्थान के नागरिक होने, भारत का नागरिक और राजस्थान के निवासी होने के नाते आपको ये चीज़ें तो ध्यान होनी ही चाहिए। दूसरी बात करते हैं हम राजस्थान के चीफ सेक्रेटरी की, मुख्य सचिव की, सीएस की। तो राजस्थान में और देश के किसी भी राज्य की अगर बात करें तो जो मुख्यमंत्री होते हैं उन मुख्यमंत्री के मुख्य जो सलाहकार होते हैं वो कौन होते हैं? चीफ सेक्रेटरी होते हैं। राज्यपाल संवैधानिक पद है, राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद होता है। तो राज्यपाल का सलाहकार कौन होता है? सीएम और उनका कैबिनेट होता है। लेकिन मुख्यमंत्री का सलाहकार कौन होता है? तो मुख्यमंत्री का मुख्य जो सलाहकार होता है उनकी बात करें तो वो होता है मुख्य सचिव। तो ये वर्तमान में राजस्थान के मुख्य सचिव की बात करें तो श्री सुधांश पंत राजस्थान के क्या हैं? चीफ सेक्रेटरी हैं, राजस्थान के मुख्य सचिव हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। राजस्थान के पहले मुख्य सचिव है वो कौन थे? आपसे पूछ लिया जाए कि राजस्थान के पहले मुख्य सचिव कौन थे, तो राजस्थान के पहले CS chief secretary doctor K Radha Krishnan, ठीक है, डॉक्टर के राधाकृष्णन राजस्थान के पहले अगर बात करें तो मुख्य सचिव थे। दूसरी बात है, इससे पहले राजस्थान के मुख्य सचिव कौन थे, इन्होंने किन का स्थान है वो लिया? तो मुख्य सचिव की बात करें तो इससे पूर्व जो राजस्थान के मुख्य सचिव थे पूर्व, वो उषा शर्मा जी थे, ठीक है, अशोक गहलोत के समय, और कुछ समय इन्होंने भजन सरकार में भी है वो कार्य किया, ठीक है। तो उषा शर्मा का स्थान लिया सुधांशु पंत ने। इनका नाम क्या है? श्री सुधांशु पंत। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, ये कितने नंबर के हैं? तो राजस्थान के 45वें मुख्य सचिव, 45वें सीएस ऑफ राजस्थान। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। मुख्यमंत्री सीएम के मुख्य जो सलाहकार होते हैं वो आपके कौन हैं? मुख्य सचिव हैं, ठीक है। तो ये मुख्य सचिव के बारे में इतनी बात आप लोग ध्यान में रखेंगे कि राजस्थान के वर्तमान में मुख्य सचिव कौन है आपसे पूछा जाए तो सुधांशु पंत राजस्थान के मुख्य सचिव हैं। कितने नंबर के हैं? 45वें नंबर के हैं। पहले कौन थे? तो के आपके राधा कृष्णन राजस्थान के पहले मुख्य सचिव थे। और दूसरी महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि इनसे पूर्व कौन थे? तो जो उषा शर्मा है ये इनसे पूर्व राजस्थान के मुख्य सचिव रही थी, ठीक है। आगे अगर बात करें तो हम बात करेंगे राजस्थान के विधानसभा के महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के बारे में, विधानसभा में कौन क्या है। तो देखिए, विधानसभा में बात करें तो 200 तो टोटल क्या है, विधायक हैं, 200 एमएलएज हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। इनमें राजस्थान विधानसभा में जब भी कोई विधानसभा का गठन होता है तो उस दौरान विधानसभा के नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ इत्यादि दिलवाने के लिए एक सामयिक अध्यक्ष होते हैं। स्टार्टिंग में जो कार्यभार इत्यादि है होता है विधानसभा का, तो उस कार्यभार संचालन में प्रोटेम स्पीकर जिसको कहते हैं, सामयिक अध्यक्ष कहते हैं। तो राजस्थान की जो आपकी सोलहवीं विधानसभा है, कौन सी विधानसभा है वर्तमान में, सोलहवीं विधानसभा है। इस सोलहवीं विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर है वो कौन बने थे? तो सोलहवीं विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर श्री कालीचरण सर्राफ जी। सामान्य तौर पर विधानसभा में सत्ता पक्ष के जो आपके वरिष्ठतम जो सदस्य होते हैं उनको मेनली प्रोटेम स्पीकर के रूप में है वो पदस्थापित किया जाता है। तो कालीचरण जी सर्राफ राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा के क्या है, सामयिक अध्यक्ष। या बात करें तो प्रोटेम स्पीकर, ठीक है, प्रोटेम स्पीकर है वो कालीचरण सर्राफ है वो बने। और ये मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित होकर के आए हैं विधायक के रूप में। अब राजस्थान की विधानसभा के थोड़े से बैकग्राउंड में अगर जाएं तो राजस्थान में पहले जो आम चुनाव हुए उन्नीस सौ बावन में हुए, उस दौरान राजस्थान में 160 सीटें थी। उस समय राजस्थान के पहले अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रोटेम स्पीकर कौन थे, तो महाराव संग्राम सिंह राजस्थान के पहले प्रोटेम स्पीकर थे। महाराव संग्राम सिंह राजस्थान के पहले प्रोटेम स्पीकर है वो बने। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं राजस्थान विधानसभा के स्पीकर की, विधानसभा के अध्यक्ष की। तो राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा के अध्यक्ष कौन है आपसे पूछ लिया जाए तो श्री वासुदेव जी देवनानी, ये अजमेर उत्तर विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित होकर आए हैं और राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा के स्पीकर हैं या राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा के अध्यक्ष हैं। ठीक है, तो स्पीकर आपके कौन हो गए, वासुदेव देवनानी। आपसे पूछ लिया जाए कि राजस्थान की प्रथम जो विधानसभा है उसके स्पीकर यानी कि राजस्थान के प्रथम स्पीकर है वो कौन है, तो श्री नरोत्तम लाल जोशी। नरोत्तम, नर प्लस उत्तम, नर में है जो उत्तम, ठीक है, और वासुदेव। तो पहले विधानसभा के स्पीकर है वो कौन बने? तो पहले विधानसभा के स्पीकर नरोत्तम लाल जोशी बने थे उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। तो नरोत्तम लाल जोशी पहले, और इससे पहले वाली आपसे पूछ ली जाए कि पंद्रहवीं विधानसभा के स्पीकर, तो उस समय सीपी जोशी पंद्रहवीं विधानसभा के स्पीकर थे, ठीक है। और सोलहवीं के वासुदेव जी देवनानी, तो ध्यान में रखना है स्पीकर वासुदेव देवनानी और सामयिक अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर कालीचरण सर्राफ, पहले प्रोटेम स्पीकर संग्राम सिंह और पहले स्पीकर राजस्थान विधानसभा के नरोत्तम लाल जोशी बने, ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए। आगे बात करें तो एक सवाल आपसे पूछ लिया है यहाँ कि राजस्थान विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है। बहुत ही अच्छा और शानदार सवाल है। नेता प्रतिपक्ष, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, विधानसभा का सदस्य। तो देखिए स्पीकर और प्रोटेम स्पीकर दोनों की नियुक्ति है उसमें बहुत बड़ा अंतर है। प्रोटेम स्पीकर की बात करें तो प्रोटेम स्पीकर का जो अपॉइंटमेंट है ये राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, राज्यपाल है वो इनको नियुक्त करते हैं। किसको? प्रोटेम स्पीकर को। लेकिन स्पीकर की अगर बात करें तो स्पीकर है उनकी नियुक्ति विधानसभा के जो सदस्य हैं वो अपने में से ही स्पीकर की नियुक्ति करते हैं, यानी कि स्पीकर का चुनाव होता है, चुनते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। स्पीकर आपसे पूछ लिया जाए तो स्पीकर इसका जो है वो विधानसभा के जो सदस्य हैं ये करते हैं अपने में से ही, और प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। ये बात आप लोगों को ध्यान होनी चाहिए। आगे बात करें तो राजस्थान में और विधानसभा में अगर बात करें तो दो और महत्वपूर्ण पदाधिकारी हैं, श्री टीकाराम जूली और जोगेश्वर गर्ग। टीकाराम जूली की बात करें तो राजस्थान विधानसभा में बहुत से जो स्पीच इत्यादि आपने सुने होंगे बोलते हुए विधानसभा में, तो ये लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, नेता प्रतिपक्ष है। तो राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष लीडर ऑफ ऑपोजिशन कौन है, तो आप ध्यान में रखेंगे ये है आपके टीकाराम जूली जी, ठीक है। तो ये क्या है, नेता प्रतिपक्ष। कौन सी विधानसभा के? सोलहवीं विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली। और ये कहाँ से आते हैं? तो इनका विधानसभा क्षेत्र है वो आपका अलवर ग्रामीण है, ठीक है। तो टीकाराम जूली नेता प्रतिपक्ष है। नेता प्रतिपक्ष की अगर बात करें तो एक तो होता है पक्ष और एक होता है विपक्ष। जो सत्ता पक्ष होता है तो सत्ता पक्ष तो जो सबसे अधिक जिनके पास में बहुमत होगा वो आपका सत्ता पक्ष रहेगा और शासन करेगा, यानी कि जो मुख्यमंत्री है ये सत्ता पक्ष के क्या है, सदन के नेता हैं। और विपक्ष होता है सदन, यानी कि सत्ता पक्ष के बाद में जिस पार्टी को सबसे अधिक जो वोट मिलते हैं, तो जिस पार्टी के पास में सबसे अधिक जो विधायक होते हैं, सबसे अधिक विधानसभा के जो सदस्य होते हैं, वो क्या है, विपक्ष का रोल है वो अदा करता है। तो विपक्ष में 115 जो सीटें हैं पक्ष में तो बीजेपी के पास में है वर्तमान में, और 70 जो सीटें हैं वो आपकी कांग्रेस के पास में है। तो कांग्रेस सबसे बड़ी आपकी पार्टी है सत्ता पक्ष के बाद में। तो कांग्रेस के ये जो विधायक हैं टीकाराम जूली, ये आपके लीडर ऑफ ऑपोजिशन के रूप में, नेता प्रतिपक्ष के रूप में है वो भूमिका निभा रहे हैं। यानी कि विपक्ष की ओर से जो भी कोई मुद्दा हो, बात हो, जो भी मुद्दा उठाना हो, तो वो इनके द्वारा है वो मेनली उठाया जाता है। ठीक है, तो ये बात आप समझ गए होंगे। अगर राजस्थान विधानसभा के पहले जो नेता प्रतिपक्ष की बात करें, नेता प्रतिपक्ष में वर्तमान में तो कौन है? टीकाराम जूली है, कांग्रेस के सदस्य हैं। प्रथम है वो कौन है? तो प्रथम है जसवंत सिंह जी पहले थे। ठीक है, जसवंत सिंह। अब ध्यान में रखना है, जसवंत सिंह पहले नेता प्रतिपक्ष थे, लेकिन ये किस पार्टी से आपसे पूछ लिया जाए तो इनका संबंध किसी भी पार्टी से नहीं था, ये निर्दलीय थे। ठीक है, तो ये आपके इंडिपेंडेंट थे, निर्दलीय थे, ये भी आपको ध्यान में रखना है, पूछ लिया जाए। निर्दलीय जसवंत सिंह ये राजस्थान के पहले विपक्ष के नेता, वर्तमान में टीकाराम जूली है, कांग्रेस से हैं। ठीक है, टीकाराम जूली कांग्रेस, ध्यान में रखना है। राजस्थान में सरकार के मुख्य सचेतक, chief of whip, chief whip of government. ठीक है, तो सरकार के मुख्य सचेतक हैं वो श्री जोगेश्वर गर्ग हैं। जालोर से अनुसूचित जाति, जो आपकी राजस्थान में 34 जो सीटें हैं अनुसूचित जाति के लिए हैं और 25 सीटें हैं अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं, तो उन आरक्षित सीटों से चुन करके आए हैं जोगेश्वर जी गर्ग। और ये राजस्थान के क्या है? सरकारी मुख्य सचेतक, सरकारी मुख्य सचेतक यानी कि चीफ व्हिप। अब मुख्य सचेतक की क्या भूमिका होती है? तो सरकार में सत्ता पक्ष में जितने भी आपके जो विधायक हैं उन विधायकों में एक अनुशासन इत्यादि रखना, और जो विधायक हैं यानी कि कहीं पर विधायकों की आवश्यकता होती है वोटिंग इत्यादि करवाने में, मतदान इत्यादि करवाने में, तो उसमें उस समय आपके जो मुख्य सचेतक हैं उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। ये पूरे जो आपका सत्ता पक्ष है यानी कि जो आपकी पार्टी है, जैसे बीजेपी के है, ये सत्ता पक्ष के हैं, सरकारी मुख्य सचेतक हैं, तो बीजेपी सरकार में जितने भी जो आपके विधायक हैं उन विधायकों को बीच में कुछ आपका असमंजस की अस जो सामंजस्य है उसका भी कभी-कभार अभाव हो जाता है। तो ऐसी चीज़ों पर इसके अलावा विधायकों को अगर पाबंद करना है किसी विशेष चुनाव में उनको है वो बुलाना है, करना है, तो उस दौरान मेनली व्हिप जारी किया जाता है। तो मुख्य सचेतक का कार्य एक प्रकार का अनुशासन है वो बनाए रखना होता है, और मेनली सत्ता पक्ष में पूरा एक प्रकार का जो मॉनिटर क्या काम करता है उसी प्रकार से मेनली सत्ता पक्ष में ये काम है वो करते हैं। ठीक है, और विपक्ष के भी मुख्य सचेतक मेनली है वो होते हैं। ठीक है, लेकिन आपको सरकारी मुख्य सचेतक ध्यान में रखना है, जो कि कौन है आपके जोगेश्वर गर्ग हैं। और मुख्य सचेतक जिस व्यक्ति को बनाया जाता है उस व्यक्ति के पास में केबिनेट मंत्री का दर्जा है वो प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो ये भी पावरफुल आदमी है। नेक्स्ट अगर बात करें कि राजस्थान विधानसभा निर्वाचन 2023 में भाग लेने वाले राष्ट्रीय राजनीतिक दलों की संख्या कितनी, तो राजस्थान में 2023 में सोलहवीं विधानसभा के जो चुनाव संपन्न हुए इसमें कितने नेशनल पॉलिटिकल पार्टी ने पार्टिसिपेट किया, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, परीक्षा में निश्चित रूप से ऐसा सवाल है वो पूछा जाता है। तो देखिए नेशनल लेवल की पॉलिटिकल पार्टी की बात करें तो राजस्थान में नेशनल लेवल की political party, Rajasthan national level की बात करें तो राजस्थान उसमें नहीं पूरे भारत में है वो देखी जाती है। तो भारत में नेशनल लेवल की छह पॉलिटिकल पार्टी है, कितनी है? छह है। लेकिन राजस्थान में जो पॉलिटिकल पार्टी है उसमें पार्टिसिपेट जो किया है वो कितनी है? पांच पॉलिटिकल पार्टी ने राजस्थान की विधानसभा में भाग लिया है। ये अलग बात है कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज का, जैसे आम आदमी पार्टी है, उनका खाता भी नहीं खुला, लेकिन जो भाग लेने वाली पॉलिटिकल पार्टी है उनकी संख्या कितनी है? पांच है। टोटल भारत में वर्तमान में छह राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं। कौन कौन से हैं उन पर भी हम चर्चा करते हैं, आइए। तो ये छह राजस्थान में पॉलिटिकल पार्टी हैं। आम आदमी पार्टी झाड़ू वाली, बहुजन समाजवादी पार्टी हाथी, Bharatiya Janata party, communist party of India यानी कि मा जो कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्स मार्क्सिस्ट यानी कि मार्क्सवादी जो कम्युनिस्ट पार्टी है ये, इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और नेशनल पीपल्स पार्टी। तो राजस्थान की विधानसभा, इस प्रकार से सवाल पूछा जा सकता है कि राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा में कौन से पॉलिटिकल पार्टी ने हिस्सा नहीं लिया, तो ये नेशनल पॉलिटिकल पार्टी है, नेशनल पीपल्स पार्टी, इन्होंने भाग नहीं लिया। और ये जो आपकी पांच जो पार्टियां आपको दिख रही है, आप, बीएसपी, बीजेपी, सीपीआईएम और एनआईएनसी, ठीक है, तो इन्होंने है वो भारत के सोलहवीं विधानसभा में हिस्सा लिया, ठीक है, राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा में इन्होंने क्या है आपका पार्टिसिपेट किया, सहभागिता दर्ज है वो करवाई, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी। कितने political parties, national political party कितनी है? छह है, जिसमें पांच नेशनल पॉलिटिकल पार्टी ने हिस्सा है वो लिया। और ये राजस्थान में पार्टी की पोजीशन, कि राजस्थान में कितनी जो छोटी मोटी जो पार्टियां हैं इंडिपेंडेंट इत्यादि, तो उनमें किन पार्टियों के पास में कितनी सीटें हैं वो भी थोड़ा सा ध्यान में रखिए आप। देखिए सत्ता पक्ष है बीजेपी, इसको साढ़े सत्तावन प्रतिशत है वो आपके विधायक इनके पास में है। टोटल राजस्थान में अगर बात करें तो वर्तमान में 200 क्या है सीटें हैं, 200 विधायक हैं राजस्थान में, ठीक है। तो विधानसभा की जो सीटें हैं वो कितनी है राजस्थान में? 200 है, ठीक है, टोटल सीट 200 है।
200 कब से हुई ये भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो 200 आपकी 1977 से 200 है, 1977 से, यानी कि सिक्स जो आपकी विधानसभा है, छठी विधानसभा है, उससे 276 है। देखिए पहली जो विधानसभा है इस दौरान राजस्थान में आपके बात करें तो कितने टोटल विधानसभा की सीटें थी, तो पहली में 160 थी, दूसरी में जो बढ़ कर के कितनी हो गई 176 हो गई, तीसरी में भी आपकी क्या है 176 रही, ठीक है, सॉरी 176। चौथी की अगर बात करें, चौथी में राजस्थान में एक सौ चौरासी हो गई, पांचवी में भी एक सौ चौरासी रही और छठी में आपकी 200 हो गई और वर्तमान तक आपकी 200 है, ठीक है। तो पहली, ये आपकी दूसरी, ये तीसरी, चौथी, पांचवी विधानसभा और ये आपकी छठी विधानसभा, ठीक है। तो छठी विधानसभा से यानी कि ये आपकी उन्नीस सौ बावन और ये 1977, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको ध्यान में रखना है। 2000 जो 200 सीटें हैं वो 1977 से छठी विधानसभा से राजस्थान में सीटों की संख्या 200 हो गई, ठीक है। तो वर्तमान में अगर बात करें बीएपी, ये सितंबर 2023 में एक नई पार्टी भारत आदिवासी पार्टी दक्षिण राजस्थान की डूंगरपुर से है, इसका निर्माण हुआ और भारत आदिवासी पार्टी ने पहली बार बनते ही तीन सीटें राजस्थान में हासिल कर ली, ठीक है। तीन सीटें भारत आदिवासी पार्टी के पास में है। बीजे की बीजेपी के पास में कितनी है, 115 विधायक हैं बीजेपी के पास में, ठीक है। तो तीन जो आपकी विधायक इनके पास में है बीएपी के, बीजेपी के 115, बीएसपी बहुजन समाजवादी पार्टी के पास में दो हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो पिछली बार सत्ता पक्ष में थी उसके पास में 70 यानी कि 35% है, इनके पास में विधायक हैं। इंडिपेंडेंट निर्दलीय जो उम्मीदवार है वो उनकी संख्या आठ है। आरएलडी राष्ट्रीय लोकदल, राष्ट्रीय लोकदल के पास में ये भरतपुर से है, ठीक है, उनके पास में एक है। और आरएलपी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी हनुमान जी बेनीवाल, तो इनके पास में एक है, हनुमान जी बेनीवाल खुद ही इनके सदस्य हैं, ठीक है। तो ये राजस्थान में पार्टी पोजीशन है, ये भी महत्वपूर्ण है, ध्यान में रखना है। आगे हम बात करेंगे राजस्थान विधानसभा में महिला एससी एसटी इनका प्रतिनिधित्व क्या है, और ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, पूछी जाती है काफ़ी बार। और ये जो विधानसभा वाले जो फैक्ट्स हैं वो आगामी आपके पाँच साल तक काम आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान में रखिए कि राजस्थान में विधानसभा की अगर बात करें तो राजस्थान विधानसभा में कुल सदस्य कितने हैं, कुल सदस्य।
200 हैं, ठीक है। जिसमें बात करें महिला सदस्य कितनी है, महिला एक तरफ लिखेंगे हम पुरुष, ठीक है। तो महिला जो सदस्य हैं उनकी बात करें तो महिला सदस्य राजस्थान में 20 महिला विधायक हैं, ठीक है। 200 विधायक टोटल, 200 में महिला कितनी है, 20 है, बाकी पुरुष हो जाएंगे कितने हैं, 180 राजस्थान में पुरुष हैं। इनमें अगर बात करें तो राजस्थान में एससी और एसटी के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं, ठीक है। तो राजस्थान की 16वीं विधानसभा में या इससे 15वीं विधानसभा की बात करें तो उसमें भी सेम ही थी, ठीक है। तो आरक्षित कितनी है, तो 16वीं विधानसभा में एसटी, एससी लिखेंगे पहले, एससी के लिए 34 व एसटी के लिए 25 सीटें रिजर्व्ड हैं, आरक्षित हैं। कितनी सीटें हैं, 34 और 25। यानी कि बात करें एससी के लिए तो एससी हमने देखी कितनी है, एससी के लिए आपकी 34 है, 34, और एसटी के लिए है वो 25। देखिए हमेशा एसटी है उनकी संख्या हमेशा कम रहती है, जहां भी देखेंगे लोकसभा में भी कम है, राज्यसभा में भी उनके लिए आरक्षित सीटें हैं वो कम है, और एससी की है वो ज़्यादा है, क्योंकि एससी की संख्या एसटी की तुलना में अधिक है, ठीक है। तो एससी की कितनी है, 34, और एसटी की 5 है। ये आरक्षित हैं, रिजर्व्ड है, यानी कि इन सीटों पर केवल और केवल एससी सीटों पर एससी का ही मेंबर चुनाव लड़ेगा और एसटी की सीटों पर एसटी का मेंबर ही चुनाव आपका लड़ेगा, ठीक है। तो एससी और एसटी की टोटल राजस्थान में अगर सीटें की बात करें तो 5 4 9 और 3 2 5, यानी कि 59 राजस्थान में एससी एसटी वर्गों के लिए आरक्षित सीटें हैं। 200 में से कितनी आरक्षित सीटें हैं, 59 है इनके लिए रिजर्व्ड हैं एससी एसटी कैटेगरी के लिए। अब आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है, हमने देखा महिला सदस्यों की संख्या कितनी है, 20 महिला सदस्य हैं, 20 महिला सदस्य हैं, जिसमें 59 जो आरक्षित हैं, इन 59 आरक्षित की बात करें तो इन 59 आरक्षित में से महिला कितनी है, 9 महिला है, 9 महिला है और 50 है ये आपके पुरुष हैं, ठीक है। तो टोटल महिला कितनी है, टोटल महिला 20 है। एससी एसटी के लिए आरक्षित जो सीटें हैं उनमें महिला कितनी है, उनमें महिला 9 है, और इन 9 महिला में भी अगर बात करें तो 2 हैं वो एसटी के लिए हैं और 7 है।
वो एससी की हैं, ठीक है। एससी कैटेगरी की सात हैं और एसटी कैटेगरी की हैं वो आपकी दो हैं, ठीक है, सात और दो नौ। तो हमेशा एसटी है वो कम है, ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये जो पार्टी पोजीशन और इसके अलावा प्रतिनिधित्व आप अच्छे से समझ गए होंगे। राजस्थान में 200 विधानसभा सीटें हैं, जिनमें से महिला की अगर बात करें तो महिला सदस्य है 20 हैं टोटल। 20 महिला सदस्यों में से दो महिला सदस्य एसटी के लिए आरक्षित सीटों पर है वो चुनाव लड़ करके आई है और सात महिला सदस्य एससी के लिए आरक्षित सीटों पर महिला ने प्रतिनिधित्व किया है। और एससी एसटी के लिए चौंतीस सीटें, सॉरी उनसठ सीटें एससी एसटी के लिए हैं, जिसमें एसटी की 25 है और चौंतीस है वो एससी की है। एससी यानी कि शेड्यूल कास्ट एससी और शेड्यूल ट्राइब्स यानी कि अनुसूचित जनजाति है वो आपकी एसटी है, ठीक है। तो चौंतीस व एसटी के लिए 25 सीटें हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर जो एससी एसटी महिलाओं के लिए जो नौ सीटें टोटल हमने देखा कि महिलाओं के 50 जो सीटें हैं उसमें नौ सीटें महिलाओं के, महिलाओं ने उन पर प्रतिनिधित्व किया है। ये महिलाओं के लिए आरक्षित नहीं थी, इसमें पुरुष भी लड़ सकते थे, लेकिन महिला यहाँ पर जीत करके आई है, ठीक है। तो इनमें अगर बात करें तो महिला कितनी है, तो एसटी की अनुसूचित जनजाति की दो महिला है, एक तो इंदिरा कुमारी जी सवाई माधोपुर से इन्होंने प्रतिनिधित्व किया है, ठीक है, बामनवास सवाई माधोपुर जिले के बामनवास से, ठीक, अनुसूचित जनजाति इंडियन नेशनल कांग्रेस की है। और एक है श्रीमती रमीला खड़िया, इन्होंने बांसवाड़ा के कुशलगढ़ से अनुसूचित जनजाति के सदस्य के रूप में है वो कांग्रेस से इन्होंने प्रतिनिधित्व है वो किया है। तो एसटी की ये दो देख सकते हैं और शेष सात है वो एससी की है, ठीक है। ये किसमें है, टोटल बीस है और इसमें एससी एसटी में आरक्षित सीटों पर ये आपकी नौ आई है। श्रीमती अनीता बदेल है, ये अजमेर दक्षिण से। उत्तर से कौन है, स्पीकर साहब हैं वासुदेव देवनानी, अजमेर दक्षिण से अनीता बदेल है। अनीता जाटव है, ये करौली के हिंडोन से। डॉक्टर रितु बनावत भरतपुर के बयाना से। श्रीमती गीता बरवड़ भोपालगढ़ जोधपुर। डॉक्टर मंजू बागमार नागौर जायल से। श्रीमती शिमला देवी गंगानगर अनूपगढ़ और श्रीमती शोभा चौहान पाली सोजत। देखिए इसमें आप देख रहे होंगे कि जिले हैं अनूपगढ़ गंगानगर, ये आप कह, कह रहे हैं साथ में। अभी इनका जो आपका है विधानसभा की अगर सीटों की बात करें तो उनका 2026 में है वो पुनर्गठन होगा, तो तब तक आपके जिले हैं विधानसभा में यही रहने वाले हैं। विधानसभा के जो निर्वाचन एरियाज हैं उसमें ये चीज़ें चेंज नहीं होगी, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट पूछ लिया सवाल कि वर्तमान राजस्थान विधानसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है, 25, 28, उनतीस और 20। तो महिला सदस्य कितनी है, 20 हैं, जिसमें 9 एससी एसटी वर्गों की आरक्षित सीटों पर है वो जीत करके आई हैं। राजस्थान के सोलहवें विधानसभा आम चुनावों में कितनी सीटें अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए आरक्षित हैं? तो अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी पूछा गया है, तो एसटी वर्ग के लिए कितनी है, 25 हैं और 34 है एससी शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जाति के लिए हैं, तो जनजाति आपकी 25 हो जाएगी।
आगे अगर बात करें तो राजस्थान के राज्यपाल महोदय के बारे में और डिस्कस कर लेते हैं। कौन है? श्री कलराज मिश्रा राजस्थान के राज्यपाल हैं। और ये कितने नंबर के राज्यपाल हैं? तो राजस्थान के चौवालीस नंबर के राज्यपाल हैं, ठीक है। इस चौवालीस नंबर की अगर बात करें तो इस चौवालीस नंबर में राजस्थान के राज प्रमुख हैं, राजस्थान के जो पहले राज प्रमुख बने थे सवाई मान सिंह, वो भी इनके साथ में इंक्लूड हैं, ठीक है। तो उनको गिनते हुए राजस्थान के चौवालीस नंबर के राज्यपाल हैं। ये एक बार सवाल भी पूछा गया था, ठीक है। तो कलराज मिश्र राजस्थान के वर्तमान में राज्यपाल है, चौवालीस नंबर के राज्यपाल हैं। दूसरी बात है कि राज्यपाल का उल्लेख संविधान में क्या कहाँ है? तो अनुच्छेद, संविधान की बात करें तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिरपन कहता है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। सातवें संवैधानिक संशोधन में एक बात और जोड़ दी गई कि दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही राज्यपाल है वो नियुक्त किया जा सकता है, ठीक है। और सातवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बात करें, सातवां जो संवैधानिक संशोधन हुआ था उस सातवें संवैधानिक संशोधन में ही एक और महत्वपूर्ण बात जोड़ी थी उन्नीस सौ छप्पन में, वो ये थी कि हटाई गई थी बात, यानी कि पहले राज प्रमुख का जो पद था, ठीक है, राज प्रमुख का पद था, उस राज प्रमुख के स्थान पर क्या कर दिया था? राज्यपाल कर दिया, ठीक है, राज्यपाल। तो पहले राजस्थान के पहले और एकमात्र जो राज प्रमुख है ये कौन थे? सवाई मान सिंह, महाराजा सवाई मान सिंह है, ये आपके राजस्थान के प्रथम और एकमात्र राज प्रमुख थे। और पहले राजस्थान के राज्यपाल है, ये पहले राज्यपाल कौन है? सरदार गुरुमुख निहाल सिंह, ठीक है, सरदार गुरुमुख निहाल सिंह। पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को इनको नियुक्त किया था, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इन्होंने राज्यपाल का पदभार ग्रहण किया, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। चौवालीस नंबर के कलराज मिश्रा जी, पहले आपके मान सिंह और दूसरे आपके सरदार गुरुमुख निहाल सिंह, या राज्यपाल के रूप में दूसरे कहें तो ये पहले कहें तो सरदार गुरुमुख निहाल सिंह। एक सौ तिरपन में राज्यपाल के पद का उल्लेख किया गया है भारत के संविधान में। नेक्स्ट है एडवोकेट जनरल, यानी कि राजस्थान का महाधिवक्ता, राज्य राज्य महाधिवक्ता। तो महाधिवक्ता क्या करता है? तो महाधिवक्ता के बारे में भारतीय संविधान में अगर बात करें तो आर्टिकल 165 है और आर्टिकल 177 है। ये जो दो अनुच्छेद हैं ये आपके महाधिवक्ता से संबंधित हैं और ये 177 मंत्री से भी संबंधित हैं। तो 165 में कहा गया है कि राज्यपाल प्रत्येक जो राज्य का जो राज्यपाल है वह ऐसे व्यक्ति को जो हाईकोर्ट का न्यायाधीश होने के लिए अर्हता रखता है, ऐसे व्यक्ति को राज्य का महाधिवक्ता के रूप में है वो नियुक्त करेगा। तो महाधिवक्ता की जो नियुक्ति है वो कौन करते हैं? नियुक्ति की बात करें तो नियुक्ति इनका राज्यपाल के द्वारा की जाती है। राज्यपाल महाधिवक्ता की नियुक्ति करते हैं और श्री राजेंद्र प्रसाद जी राजस्थान के वर्तमान में नए महाधिवक्ता हैं। ठीक है, ये राजस्थान का अधिवक्ता थे, पहले वकील थे, ठीक है, सरकारी। तो वर्तमान में श्री राजेंद्र प्रसाद राजस्थान के क्या हैं? एडवोकेट जनरल राजस्थान के महाधिवक्ता है। ध्यान में आपको रखना है। महाधिवक्ता को पद से हटाने का अधिकार किसको है? राज्यपाल के पास में है। इनका काम क्या है? तो सरकार को लीगल एडवाइस देना, विधिक सलाह देना महाधिवक्ता का मुख्य दायित्व होता है। और दूसरी बात है कि और भी सरकार को कुछ भी लीगल एडवाइस इत्यादि जो प्राप्त करनी हो तो महाधिवक्ता से है वो कर सकते हैं। ठीक है, अब महत्वपूर्ण एक सौ जो सतहत्तरवां अनुच्छेद है, इसमें महाधिवक्ता को एक महत्वपूर्ण छूट भी प्रदान की गई है कि महाधिवक्ता विधानसभा का या विधानमंडल का सदस्य ना होते हुए भी विधानमंडल की बैठकों की कार्रवाई में हिस्सा है वो ले सकेंगे, लेकिन इनको वोट देने का, वहां पर मतदान करने का अधिकार नहीं होगा, क्योंकि मतदान करने का अधिकार उन्हीं को होता है जो विधानसभा का सदस्य होता है। यह बात 177 मंत्रियों के लिए और महाधिवक्ता दोनों के लिए लागू होती है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। महाधिवक्ता श्री राजेंद्र प्रसाद, यहाँ पर और हिंदी में लिख देता हूँ, आपको अच्छी तरीके से याद रहेगा। राजेंद्र प्रसाद राजस्थान के वर्तमान में महाधिवक्ता हैं। ठीक है, राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति की जाती है। महाधिवक्ता के पद का उल्लेख भारतीय संविधान के आर्टिकल 165 में है और इसके तहत है वो विधानसभा की बैठकों में भाग ले सकता है 177 के तहत। ठीक है, लेकिन वोट नहीं दे सकते। एक है अकाउंटेंट जनरल ऑफ राजस्थान, राजस्थान की महालेखाकार, महालेखाकार। ठीक है, तो भारत के संविधान में अगर बात करें तो CAG, controller and auditor general of India, ठीक है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है, उनका भारत के संविधान में है वो वर्णन मिलता है। और उसी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के अंडर में स्टेट में, राज्यों में महालेखाकार है वो कार्य करता है। ठीक है, जो पूरा अकाउंट कार जो कार्य होता है उसका पूरा काम किन के पास में होता है? महालेखाकार के पास में होता है। तो राजस्थान में अगर बात करें वर्तमान में महालेखाकार है वो कौन है? तो मिसेज तृप्ति गुप्ता, श्रीमती तृप्ति गुप्ता, श्रीमती तृप्ति जो गुप्ता है ये राजस्थान की क्या है, वर्तमान में महालेखाकार है। इसके पास में एडिशनल चार्ज है, अतिरिक्त चार्ज है महालेखाकार का, फुल फ्लेश महालेखाकार नहीं है, अतिरिक्त कार्यभार है, ठीक है। तो तृप्ति गुप्ता, गुप्ता और बहुत आएंगे, मधुकर गुप्ता, डीबी गुप्ता, प्रवीण गुप्ता। तो इन गुप्ताओं को आपको याद रखना है अच्छी तरीके से। हम आगे इन और गुप्ताओं के बारे में है वो चर्चा करेंगे, ठीक है। तो श्रीमती तृप्ति गुप्ता राजस्थान की महालेखाकार हैं, विशेष तौर पर अकाउंटेंट वाला पेपर में आपसे पूछा जा सकता है। अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं राजस्थान के राज्यसभा के सदस्यों की। तो राजस्थान में अगर बात करें तो राजस्थान से 35 जो विधायक हैं वो राजस्थान से भारत की संसद में है वो जाते हैं, जिसमें अगर बात करें तो 25 तो क्या है, 25 तो लोकसभा के सदस्य हैं, लोकसभा जिसको निम्न सदन कहा जाता है, और 10 हैं वो आपके राज्यसभा के सदस्य राजस्थान से निर्वाचित होकर के आपके जाते हैं। राज्यसभा कैसा है, उच्च सदन है, ठीक है, अपर हाउस है, और वो है लोअर हाउस। तो लोकसभा के जो चुनाव हैं वो तो अभी आगे है, वो होने वाले हैं आपके, ठीक है, अप्रैल में आपकी अधिसूचना जारी हो सकती है। और राज्यसभा के जो चुनाव हैं, इस राज्यसभा के चुनाव प्रत्येक दो वर्ष में है वो होते रहते हैं, यानी कि राज्यसभा है ये कभी भी भंग नहीं होती है। इनके जो सदस्य हैं वो एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में सेवानिवृत्त होते रहते हैं। तो रिसेंटली 8 फरवरी को राजस्थान के और भारत के 15 राज्यों के राज्यसभा जो सदस्य हैं उनके चुनाव के लिए नोटिफिकेशन जारी है वो कर दिया है भारत निर्वाचन आयोग ने। और राजस्थान के तीन, राजस्थान से तीन जो राज्यसभा सदस्य हैं उनका निर्वाचन होना है। 27 फरवरी को राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन होगा। तो राजस्थान में 10 जो राज्यसभा सदस्य हैं उनमें वर्तमान में राज्यसभा सदस्य कितने हैं, 7 राजस्थान में राज्यसभा सदस्य हैं राजस्थान से जो चुन करके गए हैं। इसमें बात करें तो जो आपके श्री मनमोहन सिंह जी हैं और श्री भूपेंद्र जी यादव हैं, ये अभी फिलहाल रिटायर्ड हुए हैं। 3 अप्रैल 2024 तक ये अगर बात करें तो 3 अप्रैल 2024 है, इनको ये आपके रिटायर्ड होंगे। लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो इनका जो विदाई समारोह इत्यादि है ये आपका हो गया है संसद में, अभी रिसेंटली आपका हुआ है, ठीक है। तो ये आपके अभी रिटायर्ड हो जाएंगे। तो दो तो ये सदस्य हैं इनके स्थान पर राजस्थान में है, वो नए चुनाव होंगे, ठीक है। नए चुनाव 27 जो आपके अभी फरवरी है, 27 फरवरी को जो चुनाव है वो हो जाएंगे, ठीक है। तो दो तो ये इनके स्थान पर, और एक डॉक्टर किरोड़ी लाल जी मीणा, ये भी राजस्थान से राज्यसभा के सदस्य थे, ठीक है, और अब राजस्थान के केबिनेट मंत्री बन गए हैं। तो इन्होंने राजस्थान की यानी कि भारत में संसद से राज्यसभा के सदस्य से इन्होंने क्या कर दिया, रेजिग्नेशन दे दिया, त्याग पत्र दे दिया। तो एक तो किरोड़ी लाल जी मीणा के स्थान पर, और दो जो हैं वो एक तो है मनमोहन सिंह जी और एक भूपेंद्र जी यादव है, इनके स्थान पर आपके राजस्थान में है वो चुनाव होने हैं। तो तीन जो राजस्थान के राज्यसभा के जो सदस्य हैं, ठीक है, इन तीन सदस्यों के लिए अभी क्या है, इलेक्शन है वो होने हैं, चुनाव होने हैं। और इनका जो चुनाव इत्यादि है वो आपके हम आम नागरिक इनके चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य हैं इनके चुनाव में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। वर्तमान में अगर बात करें तो ये जो सात सदस्य हैं ये आप लोगों को ध्यान में रखने हैं राजस्थान विधानसभा के। श्री नीरज डांगी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस से हैं, जो 2026 को सेवानिवृत्त होंगे। राजेंद्र गहलोत है, ये बीजेपी से हैं। के, के सी वेणुगोपाल है, Indian National Congress. Ghanshyam Tiwari BJP के हैं। Randeep Singh Surjewala Indian National Congress. Mukul Balkrishna Wasnik ये आईएनसी से और प्रमोद कुमार आईएनसी से। पहले आपके आईएनसी से ज़्यादा हैं, क्यों ज़्यादा हैं? क्योंकि पिछली बार राजस्थान में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी और विधानसभा में अधिक विधायक कांग्रेस के थे, इसलिए कांग्रेस के ज़्यादा हो गए। अब की बार बीजेपी के ज़्यादा है तो बीजेपी के ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। तो यही चीज़ है वो रहती है मेनली। तो ये आपके सात वर्तमान में हैं और दो ये अभी वैसे अगर बात करें तो इनकी जो टर्म्स है तीन अप्रैल को है वो पूरी होने वाली है, ठीक है। तो ये आप अपडेट कर लेना, वैसे ही ये इलेक्शन इत्यादि होते हैं तो उनके बाद में अपडेट कर लेना और जो भी चीज़ें नई अपडेट होती रहेगी मैं Telegram Channel के माध्यम से आपको बताता रहूँगा और कमेंट सेक्शन में भी पिन है वो चीज़ें मैं करता रहूँगा। तो कमेंट सेक्शन आप बाद में भी देखते रहें तो ज़रूर आप चेक करें। नेक्स्ट है राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव राजस्थान के वर्तमान में बयालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। मुख्य न्यायाधीश कौन है राजस्थान के? मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो न्यायमूर्ति मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव, ठीक है। न्यायमूर्ति मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव राजस्थान के कितने नंबर के हैं? तो ये 42 बयालीसवें नंबर के राजस्थान के क्या हैं? चीफ जस्टिस हैं, सीजे हैं, मुख्य न्यायाधीश हैं। राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव बयालीस नंबर के आपको ध्यान में रखने हैं। इससे पहले राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इससे पहले रिसेंटली अगर बात करें तो इससे पहले आपके मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव राजस्थान के एक्टिंग चीफ जस्टिस से कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश थे। और इकतालीसवें आपसे पूछ लिया जाए तो जॉर्ज अगस्टाइन मसीह है राजस्थान के इकतालीसवें मुख्य न्यायाधीश थे। और इनको बाद में क्या किया, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में, यानी कि राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत कर दिया, उनकी पदोन्नति प्रमोशन हो गया, ठीक है। और प्रमोशन होने के बाद में पद जो खाली हो गया, तो ये वरिष्ठतम सदस्य थे, इनको वरिष्ठतम जो आपके न्यायाधीश थे इनको है वो मुख्य न्यायाधीश, कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर दिया। और अब चूंकि आपकी आ, कुछ राजस्थान के जो हाई कोर्ट के न्यायाधीश हैं उनको अलग जो स्टेट हाई कोर्ट है उनमें भी मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया है, तो उन्हीं के साथ में इनको राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश के रूप में है वो नियुक्त किया है। अब मुख्य न्यायाधीश राजस्थान की अगर बात करें हाई कोर्ट, ठीक है, तो हाई कोर्ट का भारतीय संविधान में कहाँ जिक्र है कि प्रत्येक राज्य का एक हाई कोर्ट होगा, तो ये दो सौ चौदह में है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ चौदह है, प्रत्येक राज्य में क्या होगा, एक हाई कोर्ट होगा, ये दो सौ चौदह में है। और चीफ जस्टिस की जो बात है वो आपकी आर्टिकल दो सौ सत्रह में है, वो चीफ जस्टिस की नियुक्ति के बारे में है वो बात कही गई है अनुच्छेद दो सौ सत्रह में, यानी कि मुख्य जो न्यायाधीश हैं, मुख्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। नियुक्ति इनको कौन करेंगे, अपॉइंटमेंट कौन करेंगे, तो नियुक्ति की अगर बात करें तो नियुक्ति है ये आपके राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन राष्ट्रपति भी अपनी मर्जी से नहीं करेंगे, राष्ट्रपति परामर्श से करेंगे। किसके परामर्श से? तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, इसके साथ साथ में आपके राज्यपाल है, संबंधित राज्य के राज्यपाल, इनके परामर्श के बाद में राष्ट्रपति के द्वारा मुख्य न्यायाधीश किसी भी राज्य के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए अधिपत्र जारी किया जाएगा और वारंट जारी किया जाएगा। उसी अधिपत्र और वारंट के आधार पर इनकी नियुक्ति है वो नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। और फिर इनको जो शपथ दिलाने का कार्य है, ओथ एंड अफर्मेशन है, शपथ और प्रतिज्ञान है, वो कौन करवाता है? राज्यपाल है वो करवाता है। देखिए एक चीज आती है शपथ, ओथ, और एक अफर्मेशन यानी कि प्रतिज्ञान। तो प्रतिज्ञान और शपथ दोनों चीज क्यों है? तो शपथ तो कौन लेते हैं? वो लेते हैं जो भगवान में विश्वास करते हैं, ईश्वर में आस्था रखते हैं, यानी कि जो आपके आस्तिक व्यक्ति होते हैं उनके लिए है आपके शपथ। और अफर्मेशन उनके लिए है जो नास्तिक हैं, ईश्वर में विश्वास नहीं रखते हैं, वो कहेंगे मैं प्रतिज्ञान करता हूँ और शपथ लेंगे मैं ईश्वर की शपथ लेता हूँ, वो शपथ लेंगे, ठीक है। तो ये आपके शपथ प्रतिज्ञा ध्यान में रखना है, ठीक है। और बात करें तो आपके मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव राजस्थान के बयालीसवें मुख्य न्यायाधीश है वो बन गए हैं। राजस्थान में अगर बात करें राजस्थान हाईकोर्ट की, तो राजस्थान हाईकोर्ट का जो गठन है, राजस्थान के हाईकोर्ट का गठन कब हुआ? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान के उच्च न्यायालय का है वो गठन हो गया था। और बात करें तो कमलकांत जो वर्मा है राजस्थान के प्रथम मुख्य न्यायाधीश बने थे, के के वर्मा, के के वर्मा।
प्रथम chief justice of Rajasthan. Rajasthan के प्रथम सीजे कौन है? के के वर्मा बने थे। और ग्यारह अन्य न्यायाधीशों को उस वक्त राजस्थान के राज्य प्रमुख, राज्यपाल नहीं थे, राज प्रमुख था। उन्नीस सौ उनचास की बात करें तो, तो राज प्रमुख कौन थे? सवाई मान सिंह। उन्होंने एक आपका महत्वपूर्ण जो आपका आयोजन हुआ था उसमें उस आयोजन की अध्यक्षता करते हुए इनको है वो शपथ है वो दिलाई थी। तो पहले कौन थे? के के वर्मा, कमलकांत वर्मा प्रथम चीफ जस्टिस थे। उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान के हाईकोर्ट का है वो गठन किया गया था, ठीक है। और ग्यारह अन्य न्यायाधीशों ने पदभार ग्रहण किया, शपथ ली। उनके साथ साथ में नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। पद से हटाने का अधिकार है राष्ट्रपति के पास में है, लेकिन वो भी आपकी महत्वपूर्ण एक ए, ए, सुप्रीम कोर्ट की जांच के आधार पर ये मेनली आपका होता है। किस आधार पर? एक महत्वपूर्ण जो प्रक्रिया है सदर में वो आपकी है वो लाई जाती है, उसके बाद में है वो इनको हटाने की प्रोसीडर है वो। खैर हम बाद में चीज़ों को है वो डिस्कस करेंगे जब कभी भी इन्हें आयोगों पर है वो डिस्कस करेंगे तो, ठीक है। लेकिन अभी फ़िलहाल आपको ध्यान में रखना है कि राजस्थान के चीफ जस्टिस वर्तमान में अगर कौन है तो न्यायमूर्ति मनिंद्र मोहन मानवीय जो श्रीवास्तव है, बयालीसवें हैं। और राजस्थान में हाईकोर्ट में वर्तमान में कितने न्यायाधीश हैं ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो राजस्थान हाईकोर्ट में मैं लिखूंगा शॉर्ट में R H C, Rajasthan high court में कुल जो न्यायाधीशों की जो संख्या है, ठीक है, कुल कितनी अधिकृत जो संख्या है वो कितनी है? पचास है, ठीक है, कुल पचास हो सकती हैं, लेकिन वर्तमान में कितनी है? तो वर्तमान में आपसे पूछ लिया जाए तो मुख्य न्यायाधीश सहित आपकी कितनी है? बत्तीस न्यायाधीश हैं राजस्थान हाईकोर्ट में वर्तमान में थर्टी टू है, जिसमें बात करें तो एक मुख्य न्यायाधीश हैं और बाकी अन्य न्यायाधीश हैं, और उन अन्य न्यायाधीशों में तीन महिला न्यायाधीश हैं, जिनमें एक नाम है रेखा बोराना, एक है सुभा मेहता और डॉक्टर नुपुर भाटी। ये तीन राजस्थान हाईकोर्ट में वर्तमान में महिला न्यायाधीश हैं, तो ये भी महत्वपूर्ण हो जाता है, आप लोग ध्यान में रखेंगे। मैं बहुत ही बेहतरीन फैक्ट्स आपके पास में ऐसे चीज़ जो परीक्षा में पूछी जा सकती है और आप उन पर ध्यान नहीं देते हैं, तो ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ों पर है वो हमें चर्चा है वो करेंगे इस सेशन में। देखिए वर्तमान में अगर बात करें तो 2023 में राजस्थान के दो जो जज हैं, यानी कि राजस्थान के दो मुख्य न्यायाधीश हैं, चीफ जस्टिस हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में उनका पदोन्नति कर दी गई है, पदोन्नत हो गए हैं। तो उनके नाम भी बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से, आपको ध्यान में रखने हैं। एक है पंकज मित्तल और एक है न्यायमूर्ति अगस्टाइन जॉर्ज मसीह। तो अगस्टाइन जॉर्ज मसीह हैं ये आपके, इसके बाद में मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव ही आपके बने थे, यानी कि कार्यवाहक के रूप में आपके वहीं बने, उसके बाद में फुल फ्लेश है ये अभी बन गए हैं, ठीक है। तो अगस्टाइन जॉर्ज मसीह की बात करें, ये 30 मई 2023 से 9 नवंबर 2023 तक राजस्थान के क्या थे?
मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है। और इनको सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में है वो 9 नवंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में इनको पदोन्नत कर दिया गया। और इससे पूर्व आपके थे पंकज मित्तल, तो पंकज मित्तल को भी 5 फरवरी 2023 को सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में है वो आपके पदोन्नति है वो मिल गई है। तो पंकज मित्तल जॉर्ज अगस्टाइन मसीह हैं, ये राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो सुप्रीम कोर्ट में जज बने हैं 2023 में, बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान में रखेंगे। और राजस्थान के दो जज ऐसे जो अदर हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश है वो बने हैं, ठीक है। तो उनका नाम क्या है? तो एक तो है विजय बिश्नोई जी, जनवरी 2023 से सॉरी 13 से लगा करके 5 फरवरी 2024 तक ये राजस्थान हाई कोर्ट में न्यायाधीश के पद पर रहे थे, वरिष्ठ न्यायाधीश थे। और इनको गुवाहाटी हाई कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश के रूप में 5 फरवरी 2024 को इनको गुवाहाटी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है वो बनाए हैं, ठीक है। कब बनाया है? 5 फरवरी 2024 को इन्होंने पदभार ग्रहण किया, ठीक है। तो ध्यान में रखना है, चीफ जस्टिस बने हैं कौन? राजस्थान हाई कोर्ट के जज जो कि अदर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बने हैं रिसेंटली, उनका नाम है विजय बिश्नोई। कहाँ के बने हैं? गुवाहाटी हाई कोर्ट के। और एक अरुण भंसाली जी हैं, इन्होंने साथ साथ में पदभार ग्रहण किया था और साथ साथ में इनका क्या हुआ है? प्रमोशन हुआ है। तो ये पदोन्नत हुए हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में अरुण भंसाली। तो अरुण भंसाली इलाहाबाद हाई कोर्ट और विजय बिश्नोई गुवाहाटी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं, जो राजस्थान हाई कोर्ट के पूर्व में क्या थे? न्यायाधीश के पद पर पदस्थापित थे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आरपीएससी की, राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग। तो राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग की बात करें तो भारत में जितने भी जो आपके दो महत्वपूर्ण संस्था हैं, एक तो यूपीएससी है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जो आपके महत्वपूर्ण जो सिविल सर्विसेज हैं राष्ट्रीय स्तर की, आईएएस आईपीएस, इनका एग्जाम कंडक्ट करवाती है, ठीक है। और स्टेट जो लेवल के महत्वपूर्ण जो एग्जाम होते हैं, मेनली छत्तीस सौ ग्रेड पे के ऊपर वाले, पहले आपके छोटे मोटे एग्जाम भी आरपीएससी ही कंडक्ट करवाती थी। उसके बाद में 2015 में राजस्थान राज्य अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड, जिसको वर्तमान में कर्मचारी चयन बोर्ड के नाम से जाना जाता है, उसका गठन हो गया। तो उसके बाद में छत्तीस सौ ग्रेड पे से छत्तीस सौ और छत्तीस सौ से नीचे वाली जो वैकेंसीज हैं उनमें जो आपके भर्ती परीक्षा है उसका जो आयोजन है वो कर्मचारी चयन बोर्ड करवाता है और उससे ऊपर वाली है वो आरपीएससी के द्वारा कंडक्ट करवाई जाती हैं। तो आरपीएससी की बात करें, राजस्थान लोक सेवा आयोग की बात करें, तो इसकी जो स्थापना है वो भी आप ध्यान में रखेंगे। स्थापना हुई थी 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। राजस्थान लोक सेवा आयोग कब स्थापित हुआ? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। और 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को ही एस के घोष।
जो राजस्थान हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश थे, तो एस के घोष है, ये आपके क्या थे? प्रथम चेयरमैन बने। प्रथम आरपीएससी के प्रथम जो अध्यक्ष या चेयरमैन कौन थे? एस के घोष थे। ठीक है, वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में श्री संजय कुमार क्षत्रिय है। ठीक है, श्री संजय कुमार क्षत्रिय आरपीएससी के वर्तमान में चेयरमैन हैं। अब आरपीएससी के जो चेयरमैन हैं ये कितने समय तक पद पर रहते हैं? तो देखिए हाईकोर्ट का भी मैं आपको बताना भूल गया, हाईकोर्ट के जो जज हैं, मुख्य न्यायाधीश हैं, वो बासठ वर्ष तक अपने पद पर, यानी कि बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकते हैं। लेकिन इनकी अगर बात करें, आपके आरपीएससी की बात करें तो छः वर्ष और बासठ वर्ष की आयु आयु इन दोनों में से जो भी पहले हो तक ये आपके पद पर है वो बने रहेंगे, यानी कि छः वर्ष और बासठ वर्ष की आयु तक आपके आरपीएससी के अध्यक्ष और सदस्य है वो पद पर बने रहते हैं। लेकिन ये क्या है, रीअपॉइंटमेंट के पात्र है वो नहीं होते हैं। इससे ऊपर वाली रैंक में ये आपके अपॉइंटमेंट इनको दिया जा सकता है, लेकिन रीअपॉइंटमेंट आपके नहीं होते हैं। ठीक है, तो छः वर्ष और बासठ वर्ष की सेवानिवृत्ति आयु है। वर्तमान में अगर बात करें तो राजस्थान में एक आरपीएससी का अध्यक्ष है और सात आरपीएससी के सदस्यों का क्या है, अधिकतम जो सदस्य संख्या है सात हो सकती है। प्रारंभ की बात करें, स्थापना के समय की बात करें तो एक अध्यक्ष प्लस दो सदस्यों का प्रावधान किया गया था। वर्तमान में एक प्लस सात है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो संजय कुमार श्रोत्रिय आरपीएससी के वर्तमान में चेयरमैन है। इसके अलावा आगे और भी कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, लेकिन थोड़ी सी इस पर भी आप गौर करें। राजस्थान की सभी जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, चाहे जेईएन हो, आईएन हो, वरिष्ठ अध्यापक हो, फर्स्ट ग्रेड हो, पशु परिचर हो, छोटी मोटी जितनी भी जो एग्जाम्स हैं, उन एग्जाम्स में बेहतरीन तैयारी के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान का, राजस्थान की पॉलिटी का, Rajasthan history art and culture बहुत ही बेहतरीन तरीके से ऑथेंटिक कंटेंट के साथ में आपकी पूरी जो क्लासें हैं Om digital study mobile application पर अवेलेबल हैं। तो आप बहुत ही अच्छी तरीके से टॉपिक वाइज आगामी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो इस इन बैच का जो हिस्सा है वो ज़रूर बन सकते हैं। राजस्थान सामान्य ज्ञान के कॉमन जो आपके बैचेज हैं वो भी चल रहे हैं, जिसमें राजस्थान ज्योग्राफी अलग से आप नए जिलों के अनुसार पढ़ना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल हैं। हिस्ट्री कल्चर एंड जो आर्ट एंड कल्चर है वो भी है। राजस्थान की पॉलिटी के भी आपके नए बैच जल्द ही वो स्टार्ट हो जाएंगे। आगे हम बात करते हैं राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग, ठीक है, राज्य।
मानवाधिकार आयोग। तो राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में अगर बात करें तो राज्य जो मानवाधिकार आयोग है इसकी जो स्थापना है वो आपकी 18 जनवरी 1999 को क्या हुई थी, स्थापना हुई। Rajasthan state human right commission स्थापित हुआ और मार्च 2000 में क्या हुआ था, एक्टिव हुआ था, क्रियाशील हुआ था। और क्रियाशील कब होता है? जब आपका चेयरपर्सन या इसका अध्यक्ष है वो पद पर कुर्सी पर बैठ जाता है। तो इनके प्रथम जो अध्यक्ष हैं, प्रथम जो अध्यक्ष हैं वो कौन बने थे? कांता भटनागर। कांता भटनागर राज्य मानवाधिकार आयोग की पहली और एकमात्र महिला अध्यक्ष के रूप में पदस्थापित हुई। ये बात आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं वर्तमान की, तो वर्तमान में जस्टिस श्री गोपाल कृष्ण व्यास राज्य मानवाधिकार आयोग के क्या हैं, चेयरपर्सन हैं, अध्यक्ष हैं। इनका कार्यकाल कितना होता है आपको ध्यान में रखना है। इनका जो कार्यकाल पहले पाँच वर्ष और सत्तर वर्ष की आयु जो भी था वो होता था। 2019 में संशोधन हुआ। अब इनका जो कार्यकाल है तीन वर्ष और सत्तर वर्ष की आयु जो भी पहले हो तब तक है वो होता है, ठीक है। और पहले चार जो अगर बात करें, क्या हो गया, पहले अगर बात करें तो चार आपके सदस्य और एक अध्यक्ष था स्टार्टिंग में जब इनका गठन हुआ उस समय चार सदस्य एक अध्यक्ष का प्रावधान था। उसके बाद में 2006 में ये जो चीज़ें हैं वो संशोधित करके दो सदस्य और एक अध्यक्ष का प्रावधान है वो कब किया गया, 2000। ये जो प्रावधान है ये कार्यकाल वाला ध्यान में रखना है, ये 2019 में किया गया, ठीक है। और 19 में एक ये भी प्रावधान किया गया था, पहले सुप्रीम जो हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश ही राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन बन सकता था। 2019 में ये संशोधन करके हाई कोर्ट का सेवानिवृत्त न्यायाधीश भी राज्य मानवाधिकार आयोग का क्या बन सकता है, अध्यक्ष बन सकता है, चेयरपर्सन बन सकता है। तो ये जो संशोधन है ये 2002 में, दो हज़ार नौ उन्नीस में सॉरी महत्वपूर्ण संशोधन हुए। और छः में जो संशोधन पहली बार राज्य मानवाधिकार आयोग यानी कि जो मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे है, ठीक है, उस आधार पर ही राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किया जाता है। तो मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में बना, उसके तहत 18 जनवरी 1999 में राजस्थान में राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ। इसमें संशोधन पहली बार 2006 में हुआ और 6 में संशोधन होकर के स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन में जो उनका संगठन है, कंपोजिशन है, उसमें आपकी क्या हुई, कमी हुई। पहले चार सदस्य थे, उनको दो कर दिया 2006 में। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। वर्तमान में इन आयोग में बात करें तो एक अध्यक्ष और दो सदस्य होते हैं। अध्यक्ष आपके क्या होते हैं, राजस्थान के या किसी भी राज्य के न्यायाधीश के रूप में, भूतपूर्व न्यायाधीश के रूप में होते हैं। और एक सदस्य होते हैं जो आपके यानी कि न्यायिक सेवा से संबंधित उनको नॉलेज हो, यानी कि आपका सेवानिवृत्त या वर्तमान में न्यायाधीश रह चुका हो वो भी हो सकता है, और पूर्व के न्यायाधीश के रूप में भी हो सकता है। तो एक तो आपका जिनको यानी कि आपका मेनली बात करें तो जुडिशियल सर्विस से हो, और दूसरा जो सदस्य है वो मेनली ऐसा व्यक्ति जिनको जो आपके मानवाधिकार से संबंधित विशेष ज्ञान हो, ज़्यादातर आईएएस आईपीएस को है वो सदस्य बनाते हैं। ठीक है, तो ये दो सदस्य आपके वर्तमान में जस्टिस गोपाल कृष्ण व्यास या जीके व्यास, ज़्यादातर नाम आता है आपका जीके व्यास। तो गोपाल कृष्ण व्यास राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष हैं, राज्य मानवाधिकार आयोग की ऑफिशियल साइट के अनुसार हैं। ठीक है, और श्री महेश गोयल हैं, ये वर्तमान में इनके सदस्य हैं, और जस्टिस श्री रामचंद्र सिंह झाला है, ये भी इनके सदस्य हैं। इनमें एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी भी होती है जिसमें आपका जो उनका हेड होता है, ठीक है, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी इन स्वयं की होती है, एक निरीक्षण दल होता है, और उन निरीक्षण दल का जो हेड होता है वो इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि पुलिस महानिरीक्षक से नीचे का स्तर का व्यक्ति है वो नहीं हो सकता है। ठीक है, वो भी बात आपको बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान में रखना है। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम की धारा तेईस में इनको क्या है, वैधानिक गारंटी दी गई है, वैधानिक गारंटी। ठीक है, और धारा तैंतीस है, तैंतीस में इनको क्या दी गई है, वित्तीय स्वीकृति दी गई है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा जाता है। वित्तीय अगर बात करें, ये तो वैधानिक गारंटी है और ये आपकी वित्तीय स्वायत्तता है। ठीक है, वित्तीय स्वायत्तता किसमें दी गई है, धारा तैंतीस में दी गई है, ये वैधानिक गारंटी तेईस में दी गई है, ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट बात करें तो राजस्थान के लोकायुक्त की, तो राजस्थान में लोकायुक्त संस्था है, ये आपकी कब अस्तित्व में आई, लोकायुक्त उप लोकायुक्त जो अधिनियम है वो आपका उन्नीस सौ तिहत्तर के नाम से जाना जाता है, और फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में लोकायुक्त का राजस्थान में गठन हुआ। किसके तहत, तो लोकायुक्त उप लोकायुक्त एक्ट उन्नीस सौ तिहत्तर, और लोकायुक्त संस्थान की राजस्थान में स्थापना इसी एक्ट के तहत फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में है वो हुई। ठीक है, और राजस्थान में वर्तमान में अगर बात करें तो ऑनरेबल जस्टिस श्री प्रताप कृष्ण लोहरा यानी कि जो आपके पी के लोहरा हैं, ठीक है, ये राजस्थान में क्या है, लोकायुक्त हैं, पी के लोहरा। लोकायुक्त का क्या कार्य होता है, तो राजस्थान में जो राजस्थान की जो सरकार है और राजस्थान के विभिन्न जो डिपार्टमेंट है उसमें जो भ्रष्टाचार होता है, अक्रमणीयता, अकुशलता, इनकी महत्वपूर्ण जो जांच करने का कार्य लोकायुक्त संस्था के पास में है। यह है जो आपके सरपंच इत्यादि है, मुख्यमंत्री इत्यादि है, राज्य मानवाधिकार आयोग है। इसके अलावा बात करें तो और भी कुछ महत्वपूर्ण आरपीएससी इत्यादि, ऐसी कुछ संस्थाओं को छोड़ करके बाकी जो मंत्री इत्यादि है उस मंत्रियों पर मेनली भ्रष्टाचार, अक्रमणीयता इत्यादि की जो जांच करता है वो आपका लोकायुक्त संस्थान है वो करता है, लोकायुक्त के द्वारा की जाती है। तो इसमें काफ़ी बार ये पूछा जाता है कौन लोकायुक्त के दायरे में नहीं आता है, कौन आता है, तो वो आपने भलीभांति पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा है तो एक बार आप जरूर है वो पढ़िए, ठीक है। तो लोकायुक्त की स्थापना और पी के जो लोहड़ा है ये राजस्थान के वर्तमान में लोकायुक्त हैं, ठीक है। के पी यू मेनन राजस्थान के प्रथम उप लोकायुक्त कौन थे? के पी यू मेनन राजस्थान के पहले उप लोकायुक्त थे। एक मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि राजस्थान के पहले लोकायुक्त कौन थे? इनका सवाल, इनका जो जवाब है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। किन किन को पता है, अगर नहीं पता हो तो गूगल सर्च करके तत्काल आप है वो आंसर है वो दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो राजस्थान में राज्य वित्त आयोग, वित्त आयोग हैं, बाकी वाले ज़्यादातर कैसे हैं? हमने देखा जो आरपीएससी है जिनका उल्लेख संविधान में होता है वो संवैधानिक जो आपके आयोग हैं, जिनका उल्लेख संविधान में नहीं होता उनको सांविधिक स्टेचुरी बॉडी कहते हैं, ठीक है। तो वित्त आयोग है ये आपका कैसा है? संवैधानिक निकाय है, संवैधानिक निकाय, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। बात करें आपके, हमने अभी तक जो पहले डिस्कस किया जो मुख्य सचिव है ये कोई संवैधानिक नहीं है, ठीक है। अगर आयोग की महत्वपूर्ण अगर बात करें तो आयोगों में हमने अभी जो डिस्कस किया, बात करें एडवोकेट जनरल है तो इसका हमने देखा कि संविधान में उल्लेख है तो ये कैसा है? संवैधानिक पद है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो अकाउंटेंट जनरल कोई संवैधानिक पद नहीं है। इसके अलावा हाईकोर्ट है तो ये तो संवैधानिक पद है, ये आप सभी को पता है। मानवाधिकार है ये आपका सांविधिक पद है। लोकायुक्त है ये सांविधिक पद है, यानी कि स्टेचुरी बॉडी है, संविधान में उल्लेख नहीं है, कोई एक्ट बना करके, अधिनियम बना करके ये चीज़ है वो बाद में जोड़ी गई है, ठीक है। और इसके अलावा बात करें तो आरपीएससी है, ये एक संवैधानिक संस्था है, लेकिन राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है ये संवैधानिक संस्था नहीं है, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो संवैधानिक निकाय है आपका ये, तो संवैधानिक निकाय है तो इनका संविधान में उल्लेख कहाँ है? तो अनुच्छेद 243 आई, ठीक है, अनुच्छेद 243 आई और अनुच्छेद दो वाई में राज्य वित्त आयोग का उल्लेख है। आई में राज्य वित्त आयोग क्या करता है? पंचायती राज संस्था है, उनमें आपका जो वित्त का डिस्ट्रीब्यूशन करता है, यानी कि केंद्र सरकार से जो भी पैसे इत्यादि आते हैं, केंद्र सरकार अलोकेट करती है कि इतना प्रतिशत है हमारे पास में जो धन है उनका लोकल बॉडीज में वितरित किया जाएगा, तो वो कितना क्या किया जाना है उसकी सिफारिश इत्यादि करते हैं, कहाँ कितने कौन से स्टेट में कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितने पैसों की ज़रूरत है। लोकल बॉडीज़ के विभिन्न जो आपके स्तर होते हैं, लेवल होते हैं, उनमें प्रथम स्तर, दूसरा स्तर, तृतीय स्तर जो है, ठीक है, उनमें किस किस स्तर को कितना जो आपका पैसा है वो देना है, तो वो जो सारी चीज़ें हैं वो राज्य वित्त आयोग है वो सिफारिश करके राज्य सरकार को भेजती है और उसके बाद में है राज्य सरकार वहाँ पर इसके अनुसार सिफारिश या तो मान सकती है या उसमें थोड़ा सा ज़्यादा कमी या बढ़ोतरी करके उसका वित्त का अलोकेशन करती हैं। तो ये मेनली वित्त आयोग का कार्य होता है। राजस्थान में अब तक छह वित्त आयोग गठित हो चुके हैं। पहला जो वित्त आयोग है, प्रथम अगर वित्त आयोग की बात करें तो पहला वित्त आयोग कब गठित हुआ था? एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को पहला वित्त आयोग गठित हुआ, यानी कि उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे से लगा करके ये उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार तक राजस्थान का पहला वित्त आयोग है वो रहा था, ठीक है। और वर्तमान में राजस्थान में बात करें तो छठा वित्त आयोग है, छठा फाइनेंशियल कमीशन है राजस्थान में, और छठा वित्त आयोग है वो आपका दो हज़ार बीस इक्कीस से दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक है आपका ये क्रियाशील रहेगा। तो इस छठे वित्त आयोग के चेयरमैन है वो श्री प्रद्युमन सिंह है, ये राजस्थान के पहले वित्त मंत्री भी रह चुके हैं। तो श्री प्रद्युमन सिंह राजस्थान के छठे वित्त आयोग के क्या हैं? अध्यक्ष हैं, ठीक है। और डॉक्टर अशोक लाहोटी हैं, ये छठे वित्त आयोग के सदस्य हैं। और डॉक्टर लक्ष्मण सिंह रावत हैं, ये छठे वित्त आयोग के क्या हैं? सदस्य हैं, ठीक है। और एक देसारी नाम करके सदस्य सचिव हैं, ठीक है। तो दो सदस्य और एक अध्यक्ष हैं, इसका कंपोजिशन है आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये दो सौ तैंतालीस आई वाई के तहत, ठीक है। और पहला जो गठन हुआ था वह एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को राजस्थान का पहला वित्त आयोग है वो गठन इसका हुआ था। नेक्स्ट बात करें Rajasthan information commission R I C, Rajasthan सूचना आयोग, ठीक है। तो राजस्थान सूचना आयोग इंफॉर्मेशन कमीशन कैसा निकाय है? तो सूचना आयोग सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत इस आयोग का गठन किया गया है। तो ये आयोग है, ये आपका कैसा है? संवैधानिक नहीं है बल्कि सांविधिक है, स्टेचुरी बॉडी है, ठीक है, विधि द्वारा स्थापित सांविधिक। तो आरआईसी की बात करें तो आरआईसी के वर्तमान में चेयरपर्सन कौन है? श्री देवेंद्र भूषण गुप्ता या डीबी गुप्ता।
डीबी गुप्ता राजस्थान के वर्तमान में क्या है? मुख्य सूचना, सॉरी, मुख्य सूचना आयुक्त, ठीक है। राजस्थान इंफॉर्मेशन कमीशन, राज्य सूचना आयोग। सूचना आयोग की अगर बात करें तो राजस्थान का जो सूचना आयोग है इसका जो गठन है, ये गठन कब हुआ? तो गठन से आपसे पूछा जाए तो इसका गठन जो हुआ था वो तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल 2006 को क्या हुई थी? अधिसूचना जारी हुई, इसका नोटिफिकेशन, गजट नोटिफिकेशन निकला, अधिसूचना जारी, ठीक है। और 18 अप्रैल 2006 को ये क्या हुआ था? क्रियाशील हुआ, ठीक है। कभी-कभी गठन में आपके 18 अप्रैल वाली भी डेट दे दी जाती है, तो कोई भी एक डेट आएगी, या तो 18 अप्रैल या 13 अप्रैल आएगी, वो एक आपको ध्यान में रखना है। तो 13 या 18, 13 को अधिसूचना जारी हुई, 18 को क्रियाशील। क्रियाशील कैसे होता है? तो आपके सूचना के प्रथम जो आयुक्त थे वो कौन थे? एम डी कोरानी, ठीक है। तो एम डी कोरानी ने यहाँ पर पदभार ग्रहण किया था राजस्थान के प्रथम सूचना आयुक्त के रूप में, ठीक है। ये जो सूचना आयोग जो आरटीआई एक्ट 2005 है, इस आरटीआई एक्ट 2005 के तहत किसी भी स्टेट में आपका एक तो मुख्य सूचना आयुक्त होगा और अधिकतम 10 आपके है वो सूचना आयुक्त है वो हो सकते हैं। ये संख्या क्या है? अधिकतम है, मैक्सिमम 10 सूचना आयुक्त है वो हो सकते हैं। एक मुख्य होगा, 10 अन्य होंगे। राजस्थान में क्या है वर्तमान में? तो एक प्लस चार है, यानी कि वर्तमान में जो पोजीशन है एक मुख्य सूचना आयुक्त, चार अन्य आयुक्त है, वो राजस्थान में पोजीशन है। ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो डीबी गुप्ता वर्तमान में राज्य में, तृप्ति गुप्ता कौन है? राजस्थान की महालेखाकार, और डीबी गुप्ता है ये राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त हैं। नेक्स्ट है इलेक्शन कमीशन, ठीक है, राज्य चुनाव आयोग, राज्य चुनाव कहें या निर्वाचन कहें, राज्य निर्वाचन आयोग, ठीक है। राज्य निर्वाचन आयोग की बात करें तो राज्य निर्वाचन आयोग का गठन कब होता है? गठन होता है जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। और ये भी एक कैसा है? संवैधानिक निकाय है।
संवैधानिक निकाय है। संविधान में दो सौ तैंतालीस के और दो सौ तैंतालीस जेड ए के तहत आपका स्टेट इलेक्शन कमीशन का प्रावधान है। इसका कार्य क्या होता है? जो लोकल बॉडीज हैं, स्थानीय जो निकाय हैं, यानी कि पंचायती राज और नगर पालिका, इनके प्रत्येक पाँच साल की समयावधि के बाद में इलेक्शन करवाना इनका है वो मुख्य दायित्व होता है। तो एक तो आपका ये तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन की अगर बात करें तो ये तो आपका तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन का प्रावधान है, ठीक है, अनुच्छेद है, और ये चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन। तो राज्य वित्त आयोग है और राज्य निर्वाचन आयोग है, ये आपके तिहत्तरवें चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत गठित संवैधानिक निकाय हैं। वर्तमान में बात करें तो आपके राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष तो प्रद्युम्न सिंह हैं, छठे वित्त आयोग के, और श्री मधुकर जो गुप्ता है ये राजस्थान के क्या हैं, मुख्य अगर बात करें इलेक्शन जो आपके कमिश्नर हैं, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? मधुकर गुप्ता। तो गुप्ता जी के बारे में आपको ध्यान में रखना है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त राजस्थान के कौन है? मधुकर गुप्ता है, ठीक है। और इस आयोग के बारे में ध्यान में रखना है, महत्वपूर्ण बात है, यह एकल सदस्यीय आयोग है। ये क्या है? एकल सदस्यीय आपका कमीशन है, इस सिंगल मेंबर है, एक ही इसमें सदस्य होता है, ठीक है, इलेक्शन कमीशन में, और लोकल बॉडीज के चुनाव संपन्न करवाते हैं, ठीक है। तो ये आपके पहला अगर बात करें जो निर्वाचन आयोग है, प्रथम निर्वाचन आयोग के पहले जो आपके आयुक्त कौन थे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो श्री अमर सिंह राठौड़ है, ये राजस्थान के पहले इलेक्शन कमिश्नर थे। राजस्थान राज्य चुनाव आयोग के पहले जो आयुक्त हैं वो अमर सिंह राठौड़, वर्तमान में डीबी सॉरी मधुकर गुप्ता, ठीक है। तो ये गुप्ता जी एक और आ गए हैं, प्रवीण गुप्ता, ठीक है। तो प्रवीण जो गुप्ता है ये चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर राजस्थान, यानी कि राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी। राजस्थान के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन है? प्रवीण गुप्ता। राजस्थान के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ठीक है, तो निर्वाचन अधिकारी अलग है और चुनाव अलग है, ठीक है। तो ये जो आपके गुप्ता जी हैं, मधुकर गुप्ता जी हैं, ये चुनाव आयुक्त हैं, लेकिन आपके प्रवीण गुप्ता जी हैं ये राजस्थान के क्या हैं? चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हैं, राजस्थान के मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं। इन दोनों का काम क्या है? इनका जो काम है वो आपके लोकल बॉडीज हैं, यानी कि स्थानीय निकाय हैं, स्थानीय निकायों का चुनाव, स्थानीय निकायों के चुनाव जो संपन्न करवाते हैं, ये कौन करवाते हैं? स्टेट इलेक्शन कमीशन करवाता है। लेकिन जो आपके लोकसभा के यानी कि संसद के चुनाव, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा होती है, ठीक है, तो संसद के चुनाव, राष्ट्रपति के जो चुनाव हैं वो जो संपन्न करवाने का काम है संसद के चुनाव में आपका राज्यसभा का, लोकसभा के यानी कि जो सांसद के चुनाव इत्यादि है, स्टेट की जो लेजिस्लेचर है यानी कि राज्य विधानसभा है, राजस्थान में विधानसभा ही है, तो विधानसभा के जो चुनाव संपन्न करवाते हैं, लोकसभा के, राज्यसभा के, राष्ट्रपति के, ये जो चुनाव संपन्न करवाता है वो कौन करवाता है? भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाया जाता है। और भारत निर्वाचन आयोग है ये आपके तीन, उसमें दो मेंबर होते हैं, एक अध्यक्ष होते हैं, जिसमें वर्तमान में चीफ इलेक्शन जो कमिश्नर है, मुख्य निर्वाचन जो आयुक्त हैं भारत निर्वाचन आयोग के, वो कौन है? श्री राजीव कुमार हैं और अनु अनूप चंद्र पांडे हैं। ये आपके अन्य जो आपके इलेक्शन कमिश्नर है यानी कि निर्वाचन आयुक्त हैं, और एक श्री अरुण गोयल है, ये भी इलेक्शन कमिश्नर हैं, ठीक है। तो ये जो बॉडी है भारत निर्वाचन आयोग है, इस भारत निर्वाचन आयोग, क्योंकि ये तो तीन रहे और राजस्थान में, भारत में अनेक जो स्टेट्स हैं तो उन पूरे राज्यों में ये सीधे तौर पर तो नियंत्रण, निर्देशन इत्यादि है वो कर नहीं सकते हैं। तो इसके लिए क्या किया है कि प्रत्येक स्टेट में एक व्यक्ति को चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर के रूप में है वो नियुक्त किया है और प्रत्येक स्टेट में इलेक्शन जो आपका इलेक्टोरल जो ऑफिस है वो बनाया गया है, ठीक है, निर्वाचन विभाग बनाया गया है। तो राजस्थान राज्य के निर्वाचन विभाग के मुख्य निर्वाचन जो अधिकारी हैं वो कौन है? प्रवीण गुप्ता है। और ये प्रवीण गुप्ता भारत निर्वाचन आयोग के अधीन स्थानीय जो आपके विधानसभा के चुनाव हैं, लोकसभा के चुनाव है, राजस्थान में राज्यसभा के जो चुनाव है, उन चुनावों में आपकी जो मेनली भारत निर्वाचन आयोग का जितना भी जो काम होता है उनकी पूरी जिम्मेदारी प्रवीण गुप्ता जी की रहती है, यानी कि राजस्थान के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की है वो रहती है, ठीक है। तो इनका जो कार्य क्या होता है? विधानसभा और विधानसभा स्थानीय संसद सदस्यों का चुनाव संबंधी जो पूरा कार्य है वो आपके राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के द्वारा संभाला जाता है, ठीक है। तो ये आपके प्रवीण गुप्ता जी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये गुप्ता जी आप अच्छी तरीके से ध्यान में रखेंगे। मधुकर गुप्ता जी है चीफ इलेक्शन कमिश्नर है राजस्थान के, मुख्य निर्वाचन आयुक्त है राजस्थान के। मुख्य निर्वाचन अधिकारी की बात करें तो मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं वो आपके कौन हो जाएंगे?
प्रवीण गुप्ता और मधुकर गुप्ता है, ये राजस्थान के मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। डीबी गुप्ता है, हमने पढ़ा, तो डीबी गुप्ता आपको ध्यान में रखना है। राजस्थान के इंफॉर्मेशन जो कमिश्नर है, सूचना जो आयोग है, वो आपके डीबी देवेंद्र भूषण गुप्ता है। इसके अलावा एक तृप्ति गुप्ता के बारे में हमने डिस्कस किया, तो तृप्ति गुप्ता राजस्थान की महालेखाकार हैं। ठीक है, तो ये जो गुप्ता जी हैं इनके बारे में आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। आगे हैं राजस्थान के स्टेट कमीशन फॉर वुमेन, यानी कि राजस्थान की जो महिला आयोग है, इस राजस्थान महिला आयोग की वर्तमान में कमिश्नर कौन है, महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है। ठीक है, तो महिला आयोग की अध्यक्ष है श्रीमती रेयाना रियाज चिश्ती, श्रीमती रेयाना रियाज चिश्ती। ठीक है, तो श्रीमती रेयाना रियाज जो चिश्ती है ये राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की वर्तमान में अगर आपसे पूछ लिया जाए अध्यक्ष कौन है, तो ये आपकी अध्यक्ष हैं। मानवाधिकार आयोग नहीं, सॉरी, महिला आयोग। ठीक है, तो श्रीमती रेयाना रियाज चिश्ती राजस्थान की महिला आयोग की वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और इनकी पहली अध्यक्ष आपसे पूछ लिया जाए तो पहली बात तो है इसका गठन है वो कब हुआ, तो इसका जो गठन की अगर बात करें, गठन है ये आपका पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे को राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का, सॉरी, राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन हो गया था। और पहली जो अध्यक्ष है राजस्थान राज्य महिला आयोग की पहली अध्यक्ष हैं वो कौन थी? कांता खतूरिया। ठीक है, कांता खतूरिया है पहली अध्यक्ष, वर्तमान में रेयाना रियाज चिश्ती। और इसमें वर्तमान में बात करें तो एक अध्यक्ष होते हैं और तीन सदस्याएं होती हैं और एक सदस्य सचिव होती हैं। ठीक है, अब अध्यक्ष की बात करें, ये जो सदस्य हैं, ठीक है, तो सदस्य कौन होते हैं इसमें? एक सदस्य की जो मेंबर होती है वो एक तो एससी की होती है, एक एसटी की होती है और एक ओबीसी की होती है। इस प्रकार से तीनों मेंबर इसमें है वो रहती हैं। ठीक है, और इसके जो कृत्य हैं, कार्य हैं, ठीक है, वो आपकी इस राजस्थान राज्य मानवाधिकार, राजस्थान राज्य महिला आयोग है, ये एक्ट बनाया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में और इस एक्ट की धारा ग्यारह में इसके कृत्य है वो दिए गए हैं। ठीक है, तो ये आप महिला आयोग के बारे में ध्यान में रखेंगे। रेयाना रियाज चिश्ती है, ये राजस्थान राज्य की महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। पहली अध्यक्ष कांता खतूरिया, कांता भटनागर है वो मानवाधिकार आयोग की पहली अध्यक्ष थी। ठीक है, और खतूरिया है ये महिला आयोग की पहली अध्यक्ष हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है।
आगे अब हम देखते हैं राजस्थान के जो केबिनेट हैं, इन केबिनेट के जितने भी जो मिनिस्टर्स हैं इनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो इसका मैं थोड़ा सा जल्दी ही लेने का प्रयास करूंगा क्योंकि काफ़ी वो टाइम हो गया है, ठीक है। और एक बार आप इसकी PDF भी आपको मैं अवेलेबल करवा दूंगा, हमारे मोबाइल एप्लीकेशन है वहाँ पर आपको वो मिल जाएगी। तो mobile application Om digital study learning application आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपको ये कंप्लीट PDF बाद में है वो मिल जाएगी। तो इसमें देखिए भजनलाल जी शर्मा राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। मुख्यमंत्री के रूप में 15 दिसंबर 2023 को ये राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने क्या ली थी, शपथ ली थी इन तीनों व्यक्तियों ने, ठीक है। और 15 दिसंबर को इनका बर्थडे भी है, जन्मदिन भी है, ठीक है। तो ये राजस्थान के चौदहवें मुख्यमंत्री, छब्बीसवें मुख्यमंत्री क्रमागत रूप से ये हमने डिस्कस किया। सांगानेर विधानसभा से आते हैं और ये राजस्थान में मुख्यमंत्री के साथ साथ में और भी इनके पास में मंत्रालय है, वो कौन से हैं? तो एक तो ये राजस्थान के गृह मंत्री हैं, होम मिनिस्टर हैं राजस्थान के। एक राजस्थान के कार्मिक विभाग के मंत्री हैं, ठीक है, कार्मिक मंत्री, आबकारी विभाग के मंत्री हैं, दारू वाला और वो आपका काम होता है उनके मंत्री हैं। गृह विभाग यानी कि पुलिस विभाग का पूरा इनके पास में है। आयोजना विभाग है, सामान्य प्रशासन, नीति निर्धारण प्रकोष्ठ, मुख्यमंत्री सचिवालय, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग DIPR, भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ACB। तो इन ये जो मंत्रालय इनके पास में है, विशेष तौर पर परीक्षा में जो पूछा जाएगा वो एक ध्यान में रखना है, गृह विभाग, ACB, DIPR, ये दो तीन जो मंत्रालय है, कार्मिक विभाग इत्यादि, ये ध्यान में रखेंगे। राजस्थान के दूसरे उप मुख्यमंत्री श्रीमती दिया कुमारी जी की बात करें तो दिया कुमारी राजस्थान की वित्त मंत्री हैं और हाल ही में इन्होंने लेखा अनुदान पेश किया, अंतरिम जो बजट है वो इन्होंने ही पेश किया है, ठीक है। पर्यटन विभाग की यानी कि पर्यटन मंत्री है, राजस्थान की कला साहित्य संस्कृति और पुरातत्व विभाग की मंत्री हैं, राजस्थान की महिला और बाल विकास विभाग की मंत्री हैं और बाल अधिकारिता विभाग की मंत्री हैं। ये राजस्थान में विद्याधर नगर से चुन करके आई हैं और सर्वाधिक जो इलेक्ट वोट से वोटों के अंतर से जो विजयी होकर के आने वाली राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा की ये मेंबर है, ठीक है। कहाँ से? आपकी विद्याधर नगर से। ये आपके सांगानेर से हैं। स्थानीय रूप से ये आपके कहाँ के हैं? भरतपुर के रहने वाले हैं, ठीक है। डॉक्टर प्रेमचंद बैरवा है, अनुसूचित जाति से ये आपके बिलोंग करते हैं और ये उप मुख्यमंत्री है राजस्थान के। तकनीकी शिक्षा विभाग के यानी कि जो टेक्निकल एजुकेशन है इनका मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट इनके पास में है। हायर एजुकेशन मिनिस्ट्री इनके पास में है। आयुर्वेदा, योग, प्राकृतिक चिकित्सा और यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी यानी कि आयुष मंत्रालय, तो उच्च शिक्षा मंत्री, तकनीकी शिक्षा मंत्री, आयुष मंत्रालय और इसके अलावा बात करें तो परिवहन, सड़क परिवहन जो मंत्रालय है वो भी इनके पास में है, रोड एंड ट्रांसपोर्टेशन।
तो ये आपके राजस्थान के जो मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री हैं उनके पास पास में कौन कौन से है वो विभाग हैं। तो गृह मंत्री, कार्मिक, डीआईपीआर, एसीबी ये आपके मुख्यमंत्री महोदय के पास में है। वित्त मंत्रालय है ये दिया कुमारी जी के पास में है। पर्यटन जो विकास है, संस्कृति है, ये भी दिया कुमारी जी के पास में है। और बात करें तो आपके सड़क परिवहन जो मंत्रालय है, इसके अलावा बात करें उच्च शिक्षा मंत्रालय है, तकनीकी शिक्षा है, आयुष मंत्रालय है, ये हमारे बैरवा जी के पास में है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब राजस्थान के और भी कैबिनेट मंत्री हैं डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा, ये आपके इससे पहले हमने देखा क्या थे, राज्यसभा के सदस्य थे राजस्थान से। ठीक है, और अब राजस्थान के कैबिनेट के मंत्री बन गए हैं। एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर जो विभाग है, कृषि उद्यानिकी है, ये डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा जी के पास में है। ग्रामीण विकास, आपदा प्रबंधन, सहायता, नागरिक सुरक्षा विभाग, जन अभियोग निराकरण विभाग है, ये सवाई माधोपुर की विधानसभा सीट से चुन करके आए हैं और राजस्थान के दमदार कैबिनेट मिनिस्टर हैं। एक हैं आपके राजस्थान के शिक्षा मंत्री, उच्च शिक्षा मंत्री तो बैरवा जी हैं, प्रेमचंद बैरवा उप मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा मंत्री हैं। लेकिन राजस्थान के कैबिनेट मंत्री में बात करें तो स्कूल एजुकेशन के जो मिनिस्टर हैं, विद्यालय शिक्षा के जो आपके शिक्षा मंत्री हैं, वो आपके कौन है, मदन जी दिलावर हैं। पंचायती राज विभाग और संस्कृत शिक्षा विभाग, जो आपकी संस्कृत शिक्षा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर, स्कूल लेक्चरर जो वैकेंसीज आई है वो इनकी बदौलत है। तो ये आपके संस्कृत शिक्षा विभाग के मंत्री हैं, पंचायती राज के और विद्यालय शिक्षा के हैं। एक कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ कैबिनेट के मंत्री हैं राजस्थान के, और ये राजस्थान में खेल में बहुत ही दमखम इन्होंने दिखाया था पूरे भारतीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। ठीक है, तो इनको है झोटवाड़ा विधानसभा सीट से ये निर्वाचित होकर के आए हैं और राजस्थान में इनको युवा मामले, खेल विभाग और कौशल विभाग, नियोजन उद्यमिता यानी कि स्किल डेवलपमेंट है, सैनिकों का कल्याण से संबंधित विभाग है और आपका जो आपका स्पोर्ट्स जो डिपार्टमेंट है ये सारा का सारा इनके पास में है। इसके अलावा सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग है, आईसीटी और उद्योग और वाणिज्य विभाग है, ये कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के पास में है। आगे बात करें तो जोगेंद्र सिंह के पास में कैबिनेट मंत्रालय में चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग है और चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं इनके पास में है, लो आउट से ये आते हैं। बाबूलाल खराड़ी ये आपके अनुसूचित जनजाति के मंत्री हैं और जनजाति क्षेत्रीय विकास विभाग, गृह रक्षा विभाग इनके पास में है। जोगाराम पटेल जी हैं, ये आपके लूणी से चुनकर के आए हैं कैबिनेट मंत्री के रूप में, संसदीय कार्य विभाग इसके पास में है। विधि एवं विधिक कार्य विभाग और परामर्शी मंत्रालय न्याय विभाग है वो इनके पास में है, जोगाराम पटेल के पास में। सुरेश सिंह रावत जल संसाधन और जल संसाधन आयोजना विभाग है इनके पास में। अविनाश गहलोत हैं, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। जो जोराराम कुमावत हैं, पशुपालन, डेयरी विकास, गोपालन और देवस्थान मंत्री है जोराराम कुमावत के पास में है।
हेमंत जी मीणा के पास में राजस्व विभाग है, रेवेन्यू जो डिपार्टमेंट है और उपनिवेशन यानी कि नए जिलों से संबंधित जो विभाग हैं ये इन मीणा जी के पास में है, ठीक है। कन्हैयालाल जी की बात करें तो इनके पास में जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग, भूजल विभाग है। केबिनेट सुमित गोदारा खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग, उद्योग मामले से संबंधित विभाग है। ये चीज़ें आपको अच्छी तरीके से तभी याद हो पाएगी जब आप डेली बेसिस पर न्यूज़ पढ़ेंगे, न्यूज़ सुनेंगे, ठीक है। आज इस मंत्री ने ये किया, ये किया, न्यूज़ में डेली चीज़ें रहेगी तब आपको और अच्छी तरीके से याद हो जाएगी, ठीक है। तो फिर भी आप यहाँ पर गौर करें, मेन मेन जो चीज़ें हैं वो आप थोड़ा सा ध्यान रखें, तो ऐसे सवाल अगर पूछे जाएं रिसेंटली जो एग्जाम्स में संगणक जूनियर अकाउंटेंट तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। संजय शर्मा है, ये राज्य मंत्री है स्वतंत्र प्रभार वाले, ठीक है। तो इनके पास में वन विभाग, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन, ठीक है। गौतम कुमार के पास में सहकारिता विभाग है, जाबर सिंह खर्रा के पास में नगरीय विकास और स्वायत्त शासन, हीरालाल नागर के पास में ऊर्जा विभाग है। और ये राजस्थान के राज्य मंत्री है, ठीक है। वो स्वतंत्र प्रभार वाले थे, ठीक है, यानी कि स्वतंत्र प्रभार वाले केबिनेट की बैठकों में भाग नहीं ले सकते हैं, बाकी केबिनेट के जितना ही उनके पास में पावर होता है। लेकिन ये जो है ये केबिनेट मंत्रियों के आपके पिछलगु के रूप में कार्य है वो करते हैं, ठीक है, उनके एक सहायक के रूप में, असिस्टेंट के रूप में। तो श्री ओटाराम देवासी, डॉक्टर मंजू बागमार, विजय सिंह, के, के बिश्नोई और जवाहर सिंह है, ये आपके राजस्थान के पांच राज्य मंत्री हैं, ठीक है। एक सवाल, और ये सवाल इस सेशन का अंतिम सवाल रहेगा और इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में है वो देना होगा, ठीक है। और बहुत ही बेहतरीन सवाल है जिसका हमने डिस्कस किया, उसी से रिलेटेड है कि राजस्थान की सोलहवीं विधानसभा में पदस्थापित व्यक्तित्व के संबंध में असत्य विकल्प का आपको चयन करना है। एक नंबर दिया है श्री टीकाराम जूली, ठीक है, तो टीकाराम जूल नहीं है, टीकाराम जूली। विपक्ष का नेता, लीडर ऑफ ऑपोजिशन, असत्य सत्य आपको देखना है क्या ये सही है। Shri Mahesh Joshi chief of whip यानी कि आपके मुख्य सचेतक, श्री वासुदेव देवनानी स्पीकर विधानसभा के अध्यक्ष और श्री कालीचरण सराफ प्रोटेम स्पीकर। तो इसका जो राइट जवाब है वो आपको कमेंट सेक्शन में है वो देना होगा, ठीक है। और इसकी कंप्लीट PDF आपको Om digital study Telegram channel और मोबाइल एप्लीकेशन में निश्चित रूप से मिल जाएगी, बाद में भी कभी आप देखेंगे तो, ठीक है। और राजस्थान सामान्य ज्ञान का बेहतरीन जो कोर्स है वो आप अगर ज्वाइन करना चाहे, राजस्थान की पॉलिटी, राजस्थान की हिस्ट्री, राजस्थान की ज्योग्राफी इत्यादि सेपरेटली भी आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। और एक इंटीग्रेटेड जो कोर्स है जिसमें नए जिलों के अनुसार बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको सारा कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाएगा, विगत परीक्षाओं के फ्री प्रीवियस पेपर्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे।
और बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम इन चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं नए जिलों के अनुसार, तो इन बैच का हिस्सा बन सकते हैं। और ये जो बैचेज हैं ये राजस्थान में आपको इस हमारे मोबाइल एप्लीकेशन में मिल जाएंगे और इसी मोबाइल एप्लीकेशन में जो पी वाई क्यू जो सेक्शन है, इस पी वाई क्यू सेक्शन में आपको इसकी PDF में वो डाल दूंगा या फिर कोई नया यहाँ पर टैब क्रिएट करके वहाँ पर है वो डलवा देंगे, ठीक है। तो ये PDF भी आपको इस मोबाइल एप्लीकेशन में कल से शो हो जाएगी, ठीक है। और आप हमारे विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, यूट्यूब को तो सब्सक्राइब आपने किया ही होगा, Telegram Channel, इंस्टाग्राम और मोबाइल एप्लीकेशन इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी, तो वहां से भी आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने बहुत ही प्रयास किया आपके लिए, काफ़ी अच्छा प्रयास करने का मैंने कोशिश की कि आपको बहुत ही बेहतरीन कंटेंट है वो प्रोवाइड करवाया जाए और इतनी मेहनत शायद ही किसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म्स पर आपको है वो की हुई मिलेगी। आपको सीधे तौर पर बता दिया जाएगा कि ये ये है, ये ये है, लेकिन उनका पहले कौन था, उनकी स्थापना कब हुई, उसके आसपास में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैंने बहुत ही कम समय में आपको बेहतरीन तरीके से प्रोवाइड करवाने का प्रयास किया है। तो आपका भी ये कर्तव्य बनता है कि इस चीज़ को अपने और मित्र साथियों के साथ में शेयर ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस जो कंटेंट है इनको अपने मित्र साथियों के साथ में हर प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के पास में ये वीडियो आपको पहुंचाना है। और इसको लाइक तो आप ज़रूर ही करें, ठीक है। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you so much all of you. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।